Hello everyone, welcome to PW OnlyIAS। दोस्तों कैसे हैं आप सब? आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है क्योंकि आज के सेशन के अंदर हम पढ़ेंगे Internal Security के बारे में। ये जो सेशन है आपके प्रीलिम्स के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही है, but at the same time आपके मेंस के अंदर एग्जाम्पल्स की फॉर्म के अंदर या फिर कुछ जो करंट इवेंट्स है ना उनको अपने आंसर्स के अंदर कोट करने के लिए और उनको और भी बेहतर बनाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सेशन ये रहेगा। तो इंश्योर कीजिएगा कि आप इस सेशन को पूरा अंत तक देखें and I am sure at the end of the video आप खुद रियलाइज करोगे कि जितने भी Current Affairs पिछले छः महीने के अंदर रहे हैं with regards to Internal Security, वो सारे के सारे मुद्दे आपके यहाँ पे कवर हो जाएंगे। कई बार स्टूडेंट्स का डाउट आता है कि सर हम रिवाइज तो कर लेंगे पर इसकी pdf कहाँ मिलेगी। दोस्तों pdf के लिए आप हमारा Telegram channel PW Only IAS official, इस Telegram Channel पे जाइए। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दूंगा। इस Telegram Channel पे जाकर आप इसकी pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारा और भी रेलेवेंट कंटेंट हमारी टीम इस टेलीग्राम पर शेयर करती रहती है, तो वो भी वहाँ पे आप एक्सेस कर सकते हो। साथ में ही Internal Security के अलावा हमारी टीम की तरफ से और भी बहुत सारे वीडियोस, चाहे उसमें आप ज्योग्राफी की बात कर लो, इकॉनमी की बात कर लीजिए, पॉलिटी, आईआर और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट जो सब्जेक्ट्स हैं ना, उनकी भी इस तरह से कंपाइलेशन वीडियो आपको हमारे YouTube channel OnlyIAS Extended पर ही मिल जाएगी। तो आप वीडियो सेक्शन के अंदर जाकर आप इन सभी लेक्चर्स को भी देख सकते हो। तो स्टार्ट करेंगे आज का सेशन जहां पर हम छः महीने का Current Affairs पढ़ेंगे जून से लेकर नवंबर तक। बट उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए। दोस्तों आप में से ज़्यादातर लोग हो सकता है 2024 की तैयारी कर रहे हों और ऐसे स्टूडेंट्स के लिए हमारी टीम की तरफ से लाया जा रहा है UPSC Prelims 2024 crash course. ये एक ऐसा इनिशिएटिव है जहां पर डेली आपकी तीन घंटे की क्लास होगी। इस तीन घंटे की क्लासेस की मदद से ना आप यहाँ पर अपना प्रीलिम्स का जितना भी सिलेबस है सारे टॉपिक्स आप यहाँ पे कवर करोगे। एट द सेम टाइम आपको Current Affairs की क्लासेस और आपका मटेरियल मिल जाएगा, आपको सी सेट क्लासेस का ऑनलाइन एक्सेस मिल जाएगा और बहुत सारे आपके लिए यहाँ पर सेक्शनल फुल लेंथ टेस्ट भी डिजाइंड हैं GS as well as C SAT के। तो आप एक बात नोटिस कर पा रहे होंगे कि प्रीलिम्स क्लियर करने के लिए जितने भी कंपोनेंट्स आपको चाहिए वो सारे के सारे यहाँ पे अच्छे से कवर्ड हैं। तो अच्छे से रिवीजन और प्रैक्टिस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। ये कोर्स आपका ऑनलाइन तो आप ले ही सकते हो, but at the same time हमारा जो पटेल नगर के अंदर ऑफलाइन सेंटर है ना, वहाँ पर भी आप इसको एक्सेस कर सकते हो। तो ये हमारा बैच स्टार्ट होने जा रहा है आठ जनवरी से। तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं इसका लिंक लगा दूंगा, वहाँ पर डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक पर क्लिक कीजिए एंड अपने प्रीलिम्स के क्लियर करने को जो चांसेस हैं उसको आप कई गुना यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। ऑन द अदर हैंड कुछ ऐसे कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं जिनका शायद तैयारी काफ़ी अच्छी हो चुकी है पर कहीं ना कहीं शायद प्रैक्टिस में थोड़ी कमी है। ऐसे कैंडिडेट्स के लिए हमारी टीम की तरफ से लाया गया है Rigorous Prelims Program यानी कि RPP।
अब यहाँ पर क्या होगा, इस प्रोग्राम की मदद से ना आप यहाँ पर डेली बेसिस के ऊपर 40 जनरल स्टडीज़ के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे, followed by 20 GS, followed by 20 C SAT के क्वेश्चंस। तो रोज सुबह 7 बजे आपके जीएस के क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करोगे, फॉलोड बाय सी सेट। तो हो क्या रहा है ना, इन क्वेश्चंस के माध्यम से, इनके प्रैक्टिस के माध्यम से आप अपनी प्रेपरेशन करते जा रहे हो एंड जिस दिन फिर आपका प्रीलिम्स होगा ना, आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि आप 4 महीने लगातार इसी चीज़ की प्रैक्टिस कर रहे होंगे। इसके अलावा भी बहुत सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे इस प्रोग्राम के अंदर, जहां पर आपको कंप्लीट सी सेट मॉड्यूल मिल जाएगा, आपको डेली आपकी ऑल इंडिया रैंक मिलती रहेगी, जिसके हिसाब से आपको अपनी इंप्रूवमेंट के बारे में पता लगता रहेगा। साथ ही साथ आपको जो प्रीलिम्स वाला उड़ान की जो बुकलेट्स है ना, उनकी आपको हार्ड कॉपी मिल जाएगी। और अगर आप प्रीलिम्स क्लियर करते हो, जो कि मुझे पता है कि आप डेफिनेटली करोगे, तो आपको सृजन, जो कि हमारा मेंस गाइडेंस प्रोग्राम है, उसका फ्री एक्सेस आपको बिल्कुल यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये कोर्स भी 8 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। ऑनलाइन तो आप एक्सेस कर ही सकते हैं, but at the same time offline के अंदर हमारे जितने भी सेंटर्स हैं आपके पटेल नगर, मुखर्जी नगर, लखनऊ और पटना, वहाँ से भी आप इनको एक्सेस कर सकते हो। तो ये जो पर्टिकुलर कोर्स है, इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा RPP का भी। तो आप जो भी कैंडिडेट हैं, चाहे उनको एक फुल फ्लेज्ड कोर्स चाहिए या फिर एक तरह से पूरी प्रैक्टिस चाहिए, तो जो भी आपकी रिक्वायरमेंट्स है उसके हिसाब से आप इन कोर्सेज के अंदर इनरोल कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन, जहां पर हम Internal Security बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे। अग्नि प्राइम के बारे में थोड़ा समझें, उसके बारे में थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड आपको बताना चाहता हूँ। देखो, आप जानते हो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के बारे में, राइट, सब जानते हैं। अब इनका एक विजन था कि इंडिया ना सेल्फ सफिशिएंट बने, मतलब जो बोलते हैं ना आत्मनिर्भर, बिल्कुल। किस चीज के अंदर सेल्फ सफिशिएंट सर? यहाँ पर मिसाइल टेक्नोलॉजी के अंदर। तो एक प्रोग्राम बना, उसका नाम क्या है? IGMDP, that is integrated guided missile development programme, ठीक है। अब इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के अंदर अलग-अलग मिसाइल को बनाया गया। जैसे फॉर एग्जांपल आप सबने नाम सुना होगा पृथ्वी का, ठीक है, आपने अग्नि का नाम सुना होगा, त्रिशूल आप जानते हैं, ठीक है ना, आप आकाश के बारे में जानते हैं, आप नाग के बारे में, ये नाम सुने होंगे आपने अपने साइंस टेक्नोलॉजी के अंदर। थोड़ा थोड़ा मैं बता देता हूँ, जैसे ये 5 नाम है जो, ठीक है। पृथ्वी आप जानते हैं कहीं ना कहीं एक बैलिस्टिक मिसाइल है, सरफेस टू सरफेस, ठीक है। उसी तरह से अग्नि की बात करें तो इसके अलग अलग रेंज हमें देखने को मिलती है, अग्नि 1 2 3, जिसमें एक अग्नि प्राइम भी आज डिस्कस करेंगे। त्रिशूल आप जानते हो, ठीक है ना, सरफेस टू एयर मिसाइल, त्रिशूल का नाम से पता लगता है। आकाश क्या है, सरफेस टू एयर मिसाइल है। एंड नाग हमारा क्या है, एंटी टैंक मिसाइल है, ठीक है। तो हमें अभी क्या पढ़ना है यहाँ पर, अग्नि के बारे में। अग्नि के बारे में मैंने आपको क्या बोला, मैंने बताया आपको अग्नि क्या है। अग्नि के हमें डिफरेंट डिफरेंट रेंजेस देखने को मिलती हैं। तो अग्नि क्या है, एक तरह की न्यू, जो अग्नि प्राइम की मैं बात कर रहा हूं, that is a nuclear capable missile, ठीक है। इस तरह से आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हो, टू स्टेज ये पर्टिकुलर चीज है, ठीक है ना, पर्टिकुलर ये जो मिसाइल है। अब यहाँ पर हमने ये बनाने की जरूरत क्यों पड़ी, जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि हमारे ना अग्नि के अलग अलग वेरिएंट्स हैं। जैसे मैंने बताया ना अग्नि 1, अब अग्नि वन की जो रेंज थी ना वो कितनी थी, वो थी हज़ार किलोमीटर से कम, बेसिकली लगभग 700 से 800 किलोमीटर तक ये इसकी रेंज थी। फिर अग्नि टू की रेंज थी 2000 किलोमीटर से ज़्यादा। अब इसके बीच की जो रेंज है ना उसके लिए भी हमें एक पर्टिकुलर एक वेरिएंट चाहिए था, तो दैट इज अग्नि प्राइम वहां पर हमें हेल्प कर रहा है। तो ध्यान में क्या रखना है, जिसको जो फ्लाइट टेस्ट कहाँ से करा गया इसका, डीआरडीओ से, डीआरडीओ के द्वारा किया गया। कहाँ से किया गया, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड, जो कि हमें कोस्ट ऑफ उड़ीसा के जगह पे देखने को मिलता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं with regards to Agni prime. समझ आया बात? ये क्या है, टू स्टेज है, सॉलिड फ्यूल्ड है, न्यूक्लियर कैपेबल है मिसाइल। ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। कनिस्टर के द्वारा लॉन्च करी जाएगी, आप देखो कनिस्टर लॉन्च सिस्टम इसके अंदर देखने को मिलेगा। कहने का मतलब जो इसका अलग अलग पार्ट्स हैं वो आसानी से प्रोटेक्ट कर जा पाएंगे। और ऊपर से मैंने आपको क्या बताया, ये क्या है, ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है। बैलिस्टिक मिसाइल का मीनिंग क्या होता है? बैलिस्टिक मिसाइल का मतलब कि एक सर्टेन रेंज तक आप इसको लेके जाओगे, ठीक है ना, उसके बाद कहीं ना कहीं ये अपने आप under the effect of gravity ये वहां पे जाके अपना जो भी होगा वहां पे अपना ऑपरेशन परफॉर्म करेगी। इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इसकी ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी। मीनिंग क्या है इसका, कहीं ना कहीं आप इसको लंबे टाइम तक स्टोर कर पाओगे। इसके साथ में ना इसकी कैपेबिलिटीज बहुत अच्छी हैं कि कल को इनको मैनूवर करना हुआ, अपने टारगेट को थोड़ा चेंज करना हुआ तो वो भी करा जा सकता है ड्यूरिंग द फ्लाइट, ठीक है। तो कुछ इसमें इंपॉर्टेंट यहाँ पे कैपेबिलिटीज हमें देखने को मिल जाती हैं। साथ में ही ये जो पर्टिकुलर मिसाइल है ये फिफ्टी परसेंट कम हैवी है as compare to Agni three and Agni four, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। डेवलपमेंट तो आपने बताई दी, रेंज भी हम समझ चुके हैं, ठीक है। और काम क्या है दरअसल में ना, अग्नि प्राइम क्या करेगी, धीरे धीरे रिप्लेस करेगी अग्नि वन मिसाइल को in the arsenal of SFC, strategic forces command. अब आप लोग सोच रहे होंगे सर ये एसएफसी क्या है, what is strategic forces command. यहाँ पर ना ये एसएफसी क्या है, एक तरह की ट्राई सर्विस कमांड है। सर ट्राई सर्विस कमांड का मतलब क्या होता है, यहाँ पर देखो आप नोटिस करना, इंडिया के जो न्यूक्लियर स्टॉक पाइल है, ठीक है ना, उसको मैनेज करना होगा, उसको एडमिनिस्टर करना होगा, उसके लिए ना हमने एसएफसी बना दिया है, स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड। ये क्या करती है, यहाँ पर हमें इंडियन आर्मी के भी, इंडियन एयरफोर्स के भी, इंडियन नेवी के भी ऑफिसर और लोग देखने को मिल जाएंगे। वो यहाँ पर इंडिया की न्यूक्लियर स्टॉक पाइल को एक तरह से मैनेज करने के लिए हमें एसएफसी देखने को मिल जाती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रिगार्डिंग अग्नि प्राइम, हमने अच्छे से समझ लिया, इसका हिस्ट्री भी समझ ली, बैकग्राउंड भी समझा, एंड ओवरऑल इसका काम क्या है वो भी हम जान चुके हैं। सिपरी, सिपरी क्या है sir? SIPRI stands for Stockholm International Peace Research Institute. ये आपको ना जो स्वीडन के अंदर एक थिंक टैंक देखने को मिलेगा जिसका नाम है सिपरी। आपने शायद ना इसकी, मैंने भी एक बार डिस्कशन की थी आपके साथ कि कौन सी कंट्री कितना खर्चा अपना डिफेंस के ऊपर करती है, ठीक है ना। जैसे आपने सऊदी अरेबिया का सुना होगा, इंडिया का सुना होगा, किसने कितना इंपोर्ट करवाया कहाँ से, ये सारा डेटा सिपरी के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। अब उसी तरह से ना एक सिपरी की ईयर बुक आती है जिसके अंदर सिपरी क्या बात कर रही है कि कौन सी कंट्री के पास कितने न्यूक्लियर वेपन्स हैं, गेटिंग द पॉइंट. तो ये इस तरह की फाइंडिंग्स हमें देखने को मिलती है। जैसे ये रही इस साल की फाइंडिंग्स। जैसे फॉर एग्जांपल आप नोटिस करो यहाँ पर आप जानते हो कि हमारे हमारे दुनिया में पांच तो जो न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स हैं, जो हमारी पी फाइव की मैं बात कर रहा हूँ, उसके अलावा चार और कंट्रीज हैं, जैसे आप जानते हो इंडिया, पाकिस्तान, नॉर्थ कोरिया और इसराइल, ठीक है। तो पांच कंट्रीज ये होगी पी फाइव और बाकी चार, तो ये नौ कंट्रीज के पास कहीं ना कहीं न्यूक्लियर वेपन्स हमें देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर सिपरी की रिपोर्ट बता रही है कि पिछले साल के मुकाबले हर कंट्री ने लगभग ना अपने जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं उनको बढ़ाया है। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया की बात करें, पिछले साल इंडिया के पास 160 न्यूक्लियर वेपन्स थे, हमने उसको बढ़ाकर कितना कर दिया है, 164 यहाँ पर कर दिया। बेसिकली न्यूक्लियर आर्सेनल्स की बात कर रहा हूँ और न्यूक्लियर वेपन्स जो भी होते हैं। तो ये नंबर इंडिया में मार्जिनल इंक्रीज हुआ है थोड़ा सा, 160 से हमने 164 पहुंच गए, पाकिस्तान का 165 से 170 पहुंच गया है। और अगर आप नोटिस करोगे जो top two countries that is USA और रशिया, तो लगभग 90% के करीब करीब जो न्यूक्लियर आर्सेनल्स और वेपन्स है ना, तो वो यही हमें देखने को मिल जाते हैं। न्यूक्लियर वारहेड्स हमें यूएस और रशिया के अंदर ही देखने को मिल जाते हैं, ये नंबर आप देख सकते हो। तो रशिया के पास सबसे ज़्यादा है, फॉलोड बाय यूएसए। एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पर इस रिपोर्ट ने हाईलाइट करी है वो है चाइना का डेटा, कि चाइना ना बड़ी ही तेज़ी से अपने न्यूक्लियर स्टॉक पाइल को इंक्रीज करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। बहुत सारे लोग तो ये भी बोलते हैं कि जो 410 का नंबर है ये काफ़ी अंडरस्टेटेड है, हो सकता है ये नंबर एक्चुअल में 500, 600 या ऐसे इससे भी ज़्यादा नंबर हो सकता है, ठीक है ना। तो ये थोड़े आइडिया आपको पता होना चाहिए। एक यहाँ पर बात होती है डिप्लॉयड वॉरहेड्स की। सर डिप्लॉयड वॉरहेड्स का मतलब क्या? इसका मीनिंग ये है कि ये जो पर्टिकुलर वेपन्स हैं इनको डिप्लॉय किया गया है, मतलब कि इनको लॉन्च करना हो ना तो बहुत ही कम समय के अंदर इनको लॉन्च किया जा सकता है, वेरी स्मॉल टाइम के अंदर। अब एक क्वेश्चन ये भी उठता है कि सर इंडिया के पाकिस्तान से भी कम है, बेसिकली इंडिया के 164 है और पाकिस्तान के 170, तो यस इंडिया के थोड़े से कम है पाकिस्तान से। काफ़ी लोग का मानना होता है कि सर इंडिया क्यों नहीं बढ़ा लेता। देखो दरअसल में ना होता क्या है कि इंडिया काफ़ी सोच समझ के इसको बढ़ा रहा है, ठीक है। एक्चुअल में क्या होता है ना, न्यूक्लियर स्टॉक पाइल को बनाना और उनको मैनेज करना ये अपने आप में बहुत बड़ा खर्चा है। ऐसे एस्टिमेट्स है दुनिया के अंदर कि मान लो अगर किसी कंट्री के पास 200 के करीब के न्यूक्लियर वेपन्स है ना, तो उसका 15 से 20 बिलियन यूएस डॉलर शायद कहीं ना कहीं उनको मेंटेन करने के अंदर और उनको डेवलप करने के अंदर खर्च होता होगा। अब ऐसे टाइम के अंदर इंडिया चाहता है कि हाँ एक तरह से हमारे पास न्यूक्लियर वेपन्स हों जो बाकी कंट्रीज के साथ डेटरेंस की तरह भी काम करें, but at the same time हमें चीज़ों को, रिसोर्सेज को अच्छे से यूटिलाइज करने की भी कोशिश करनी है। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि हाँ इंडिया के केस में ये 164 के आसपास देखने को मिल जाएंगे। बाकी यही सेम डेटा है, मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है कि किसके पास कितने हैं, ठीक है ना, वही सेम डेटा यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इसको आप पढ़ सकते हो। बट ऑल दो वो डेटा यही था कि 90% न्यूक्लियर वेपन्स हमें रशिया और यूएसए के पास देखने को मिल जाएंगे, ठीक है ना। और हर कंट्री के ही हमें ये जो न्यूक्लियर वेपन्स है वो इंक्रीज होते हुए देखने को मिल जाएंगे, जैसे चाइना के केस में हमें देखने को मिला है, ठीक है ना। इंडिया के केस में बढ़ाने का क्या पर्पस है 160 से 164 का, कहीं ना कहीं हमारे आप जानते हो देखो नेबरिंग कंट्रीज हैं चाइना और पाकिस्तान, चाइना बहुत तेज़ी से बढ़ा रहा है, पाकिस्तान भी बढ़ा रहा है, तो ऐसे टाइम पे भी ना इंडिया को भी करना ही पड़ेगा, इंडिया के पास और कोई ऑप्शन नहीं है, मतलब India has to keep on the pace, right.
इसके साथ ही हम अगर थोड़ा सा अगर सिप्री की बात करें तो वैसे तो मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है ना, एक तरह का स्टॉकहोम स्वीडन के अंदर हमें देखने को मिलता है, एक थिंक टैंक है एक तरह से, 1966 के अंदर इसको एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है, ठीक है, एक तरह का डेटा एनालिसिस रिकमेंडेशन बताता है बेस्ड ऑन ओपन रिसोर्सेज, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हो गया कि एक तरह से बताता रहता है कि सिक्योरिटी कैसी है, कितने डिफेंस के ऊपर कितना खर्चा है, पूरा आपस में कंट्रीज के बीच में डायलॉग भी बढ़ पाए इन चीज़ों के बेसिस के ऊपर, ये सारे काम सिप्री के देखने को मिल जाते हैं। आईएनएस किरपान, अब इसको समझते हैं। अभी क्या हुआ है ना, हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी, ठीक है ना, उन्होंने अनाउंस किया है कि वो गिफ्ट कर रहे हैं आईएनएस किरपान वियतनाम को, मतलब इंडिया की तरफ से आईएनएस किरपान को गिफ्ट किया जा रहा है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर पहली बात तो हम इनको गिफ्ट ही कर रहे हैं। देखो गिफ्ट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आप ज़रा ना वियतनाम के साथ हमारे रिलेशनशिप्स काफ़ी अच्छे हैं। आप नोटिस करो, ऑल्दो तो जो वियतनाम है एक तरह की कम्युनिस्ट कंट्री है, बट तब भी इंडिया के रिलेशनशिप काफ़ी अच्छे हैं। नोटिस कीजिए, एक तो यहाँ पे आपको नोटिस करने को मिलेगा चाइना, तो चाइना के साथ वियतनाम का बॉर्डर टच होता है, पहली बात तो ये देखो, ठीक है सर, ये बात समझ आई। दूसरी बात अगर आप नोटिस करो, ये है क्या, साउथ चाइना सी, ठीक है, साउथ चाइना सी के अंदर आप नोटिस करो कि चाइना काफ़ी अग्रेसिव हो रहा है। अब ऐसे टाइम के ऊपर अगर हमें जो चाइना, ठीक है ना, जो हमें बॉर्डर्स पे आंखें दिखाता रहता है, उनको भी तो कंट्रोल करना है, ठीक है, तो हम वियतनाम के साथ ना अपने रिलेशनशिप्स काफ़ी लंबे टाइम से स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, ठीक है। और ये जो हमने आईएनएस किरपान दिया है, ये भी एक तरह से उसमें हेल्प करेगा, क्योंकि आप नोटिस करो, चाहे आप पैरासेल आइलैंड की बात कर लो या साउथ चाइना सी के अंदर ना और भी आइलैंड जैसे स्पार्टली आइलैंड हो गया, स्कारबरो शो, शोल हो गया, ये सारे डिस्प्यूटेड आइलैंड बन चुके हैं चाइना की वजह से, क्योंकि उसकी नाइन डैश लाइन यहाँ से हमें जाती हुई देखने को मिलती है और चाइना बोलता है कि ये सारा हमारा ही पार्ट है। अब ऐसे टाइम के ऊपर जो कंट्रीज़ हैं उनको कहीं ना कहीं अपनी जो मैरीटाइम सिक्योरिटी है उसको इम्प्रूव करना पड़ेगा, बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना, अपने आप को यहाँ पे सशक्त करना पड़ेगा। और जो आईएनएस किरपान है ना, दरअसल में इसी चीज़ में हेल्प करती है। यहाँ पर कोस्टल पेट्रोलिंग इंक्रीज हो पाएगी, ठीक है, क्योंकि आईएनएस किरपान अब आ चुका है उनके पास। उनके पास साथ ही साथ आप नोटिस करो जो एंटी पायरेसी अगर ऑपरेशंस हो तो वो भी अच्छे से वियतनाम कर पाएगा। और साथ ही कल को मान लो कुछ डिजास्टर आ गया तो humanitarian assistance and disaster relief के ऑपरेशंस भी इसके द्वारा कैरी आउट किए जा सकते हैं through the use of INS Kirpan. Sir समझ तो आया, बट आईएनएस किरपान है क्या? देखो दरअसल में क्या है, ये एक इंडिया के द्वारा ही इंडिजिनियसली बिल्ट क्या है, मिसाइल कॉर्वेट है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर ये कॉर्वेट क्या होता है? देखो कॉर्वेट का सिंपल मीनिंग है एक तरह का वॉरशिप, ठीक है, ठीक है, तो एक तरह का वॉरशिप है जो बाकी मान लो और भी इसके फ्लीट होंगे ना, और भी साथ में होंगे, और भी शिप्स होंगी साथ में, तो उनको प्रोटेक्शन देने का काम ये आईएनएस किरपान करता है। ध्यान रखना इंडिया के द्वारा डेवलप किया गया था और ये खुकरी क्लास का एक वॉरशिप है जिसको कमीशन किया गया था कब, 1991 के अंदर। तो इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव से हम क्या करना चाह रहे हैं, हम वियतनाम के साथ थोड़ा कॉपरेशन इंक्रीज करेंगे, तो डिफेंस कॉपरेशन इंक्रीज हुआ हमारा उनके साथ। एंड साथ में नोटिस करो ये हमारा जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है ना, उसके साथ में भी बिल्कुल खरा उतरता है। इस पर्टिकुलर शिप के अंदर आपको एक मीडियम रेंज गन फिट है इसके अंदर, ठीक है ना, और भी जो क्लोज रेंज गन्स हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगी। साथ में ही सरफेस टू सरफेस मिसाइल्स देखने को मिल जाएंगी। तो जो मैं बात कर रहा था ना कि मैरीटाइम सिक्योरिटी की आप बात कर लीजिए, ठीक है ना, कोस्टल पेट्रोलिंग की बात कर लीजिए, एंटी पायरेसी ऑपरेशंस की बात कर लीजिए, एंटी सबमरीन वॉरफेयर की बात कर लीजिए, यहाँ सब पट्टी अलग अलग जो मल्टीपर्पज कैपेबिलिटीज़ हैं वो आईएनएस किरपान के अंदर हमें देखने को मिल जाएंगी। और इस वजह से जो वियतनाम की कैपेबिलिटीज़ हैं वो काफ़ी इंक्रीज होती हुई हमें देखने को मिल जाएंगी। और ये एकमात्र ऐसा एग्जाम्पल नहीं है कि इंडिया यहाँ पे इसके साथ कोऑपरेट कर रहा है वियतनाम के साथ, नहीं, हमने लाइन ऑफ क्रेडिट इनको ऑफर कर रखी है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होती है। देखो जैसे फॉर एग्जांपल अब वियतनाम की गवर्नमेंट को कुछ खरीदना है, ठीक है, मान लो कुछ है, ठीक है ना, तो अकॉर्डिंगली वो क्या करेंगे, लेट्स से हमने इनको छः सौ मिलियन डॉलर की दे रखी है, ठीक है ना। अब ज़रूरी ही नहीं है ना कि वियतनाम को आज ही 600 मिलियन यूएस डॉलर की ज़रूरत पड़ जाए, हो सकता है आज इनको सिर्फ 100 मिलियन यूएस डॉलर की ज़रूरत हो, कल को इनको 50 की हो, तो फालतू में आज ही 600 मिलियन डॉलर का लोन वगैरह क्यों देना है, मतलब उसका इंटरेस्ट क्यों देना। तो जब भी आपको 600 मिलियन यूएस डॉलर दे दिया हुआ है, आप जितना चाहो उसमें से अकॉर्डिंगली यूज़ करो, उसके बेसिस के ऊपर आपको कहीं ना कहीं इंटरेस्ट लगेगा, और इंटरेस्ट भी बहुत जनरली बहुत ही कम होता है। तो हमने बस एक तरह से एलोकेट कर दिया है, जब इनको ज़रूरत होगी तब वो जाके उस फैसिलिटी को ड्रॉ कर पाएंगे, इसको बोलते हैं लाइन ऑफ क्रेडिट। तो इंडिया ने पहले देखो 2014 में 100 मिलियन यूएस डॉलर का इनको लाइन ऑफ क्रेडिट ऑफर किया हुआ था, फिर बाद में हमने 500 मिलियन यूएस डॉलर का और इनको लाइन ऑफ क्रेडिट दे दिया डिफेंस ऑपरेशंस के लिए। तो इस वजह से आप नोटिस करो कि इंडिया और वियतनाम के डिफेंस ऑपरेशन काफ़ी इंप्रूव हो रहे हैं, और एक तरह की इंडिया और वियतनाम के बीच में क्या है, कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हमें यहाँ पे दोनों में देखने को मिल जाती है। तो चाहे एक्ट ईस्ट पॉलिसी की बात कर लो या फिर जो इंडो पैसिफिक का विजन है इंडिया का, वहाँ पर भी साउथ जो वियतनाम है उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहेगा, ठीक है। इस खुकरी क्लास जो कॉर्वेट है इसको बिल्ड किया गया है बाय मझगांव डॉक लिमिटेड। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, इसको आप नोटिस कीजिएगा, पी फोर्टी फोर के नाम से भी जाना जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हमें पता होने चाहिए थे।
नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, that is operation blue star. अब सर इसका क्या है कॉन्टेक्स्ट, अभी अभी क्या है ना, आज जैसे आज है 6 जून, तो 6 जून को क्या होती है, ऑपरेशन ब्लू स्टार की एनिवर्सरी होती है, मतलब थर्टी नाइन्थ एनिवर्सरी अभी। तो थोड़ा इसको समझ लेते हैं कि आखिर ऑपरेशन ब्लू स्टार है क्या। देखो दरअसल में ऑपरेशन ब्लू स्टार ना एक तरह का कोड नेम था। आप याद करो 1984 का टाइम, उस टाइम ना पंजाब के अंदर काफी सारे इश्यूज चल रहे थे, ठीक है। और एक इशू था जो एक्सट्रीमिज्म का, एक ना लीडर थे मतलब जिनका नाम था जरनैल सिंह भिंडरावाले। अब ये सेपरेटिस्ट थे एक तरह से, ये कहने का मतलब क्या, इनकी डिमांड थी कि एक तरह से ना हम सिख लोगों के लिए एक इंडिपेंडेंट स्टेट चाहते थे, मतलब कंट्री से एक तरह से अलग होना चाहते थे। तो इस तरह की एक इंडिपेंडेंट स्टेट की इनकी डिमांड थी सिख लोगों के लिए। तो ये थे जरनैल सिंह भिंडरावाले। अब इन्होंने काफ़ी सारे लोगों को वहाँ पे करने की कोशिश करी, अपने साइड पे कोशिश की और हुआ भी ऐसा। In fact in the end जो हरमंदर साहिब है ना, बेसिकली जो आपका गोल्डन टेम्पल वाला एरिया है, वहां पर जाके इन्होंने एक तरह से अपना कंट्रोल ले लिया। वहां पर ये जाके वहां की टेम्पल के प्रेमिसेस के अंदर वहां पे जाके अपना रुक गए। अब ऐसे टाइम के ऊपर हमारी कंट्री, हमारी गवर्नमेंट चाहती थी कि नहीं यार टेम्पल, गोल्डन टेम्पल के अंदर तो हम नहीं होने दे सकते ऐसी चीज़ें। वो चाहते थे कि गोल्डन टेम्पल का कंट्रोल उनके पास आए, तो इस वजह से इस ऑपरेशन को रन किया गया, ऑपरेशन ब्लू स्टार को। अब इस केस में पता क्या हुआ, ये खालिस्तानी जो टेररिज्म था, जो खालिस्तान की मूवमेंट थी, उसको तो एक मेजर झटका लगा, ठीक है, वहां पे हमने इनको मार तो दिया, पर इशू क्या आया, कहीं ना कहीं जो हमारे यहाँ पे ना हमारी गवर्नमेंट ने उनको एंटर करना पड़ा गोल्डन टेम्पल को, और जो गोल्डन टेम्पल का जो मेन श्राइन था उसको भी कुछ लॉस हमें देखने को मिला, ठीक है ना, वहाँ पे भी उसका थोड़ा सा वहाँ पे डिस्ट्रक्शन वहाँ पे देखने को मिला। इस वजह से जो इश्यूज थे वो ज़्यादा बढ़ गए, ठीक है ना। उसके बाद में आप जानते होंगे कि जो इंदिरा गांधी जी थी, ठीक है, उनको उनको भी डेथ कर, उनको भी मार दिया गया उनके सिख बॉडीगार्ड्स के द्वारा। उसके बाद हमें दिल्ली के अंदर एंटी सिख राइट्स भी देखने को मिले। तो ये सारा प्रोसेस इस तरह से वर्क किया, ठीक है ना। तो क्या था दरअसल में ऑपरेशन ब्लू स्टार, एक आर्मी ऑपरेशन था जो एक से दस जून के बीच में कैरी आउट किया गया, ताकि जो जरनैल सिंह भिंडरावाले और जो बाकी मिलिटेंट्स गोल्डन टेम्पल के अंदर थे उनको एक तरह से वहां से हटाया जा पाए। इससे खालिस्तानी मूवमेंट को एक झटका लगा, पर बहुत सारे और इश्यूज भी हमें यहाँ पे देखने को मिले। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, इसका <clears throat> अकाल तख्त कॉम्प्लेक्स हो गया और साथ साथ जो गोल्डन टेम्पल है उसको जो ऑक्यूपाई कर रखा था उसको हमें यहाँ पे उनके कंट्रोल से निकालना था। इसके बाद में एक चीज़ और आपको ध्यान में रखनी है, ब्लू स्टार तो हम समझ गए, एक था ऑपरेशन ब्लैक थंडर। ये क्या था, ये दो साल के लिए चला फ्रॉम 1986 टू 1988, ताकि जो बाकी के रिमेनिंग खालिस्तानी मिलिटेंट्स थे और उन्होंने जिन्होंने गोल्डन टेम्पल को अपने बेस की तरह यूज़ किया था उनको हटाने के लिए। तो ब्लू स्टार तो आपको ध्यान में रखना ही है, ऑपरेशन ब्लैक थंडर को भी आप अपने दिमाग में रखेंगे। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, दैट इज चिनूक. छोटा सा टॉपिक है ये भी। देखो चिनूक दरअसल में क्या अभी न्यूज़ में क्यों है, न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि जो इंडियन एयरफोर्स है ना, उसने चिनूक हेलीकॉप्टर्स के पास किया है ताकि बीआरओ की हेल्प करी जाए, जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है, जो अमरनाथ का जो रूट होता है वहां पर उसको रिस्टोर करने के लिए। तो पहली बात तो सर हमें पता लग रही है पिक्चर से कि चिनूक क्या है, एक हेलीकॉप्टर की आप बात कर रहे हैं जी, बिल्कुल सही बात है। अब इस हेलीकॉप्टर को यूज किया जाता है हाई एल्टीट्यूड्स के ऊपर, मतलब जैसे फॉर एग्जांपल अमरनाथ जी हैं, ठीक है ना, अमरनाथ केव है, तो वहाँ वो भी काफ़ी हाई एल्टीट्यूड के ऊपर है। तो इस तरह के जहाँ पे हाइट बहुत ज़्यादा हाइट है वहाँ पर इस तरह के हेलीकॉप्टर्स को यूज़ किया जाता है। यहाँ पर आपको इसके दो इंजन्स देखने को मिल जाएंगे, तो ये ट्विन इंजन है, ठीक है, मल्टी मिशन और हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर है। तो काफ़ी ना जो एक्सट्रीम वाले ऑपरेशन होते हैं वहाँ पर इसको यूज़ किया जाता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर इसका नाम चिनूक ही क्यों रखा गया, कुछ और नाम क्यों नहीं है। देखो जो यूएस के और स्पेशली मैं बात करूं ये जो स्टेट्स है वाशिंगटन स्टेट्स वगैरह के, यहाँ के जो लोग होते हैं, जो नेटिव लोग होते हैं, उनको चिनूक बोला जाता है, ठीक है। तो इसका नाम वहां से आया, अमेरिकन पीपल से, अमेरिकन जो नेटिव पीपल है वहां से इसका नाम आया नेटिव अमेरिकन के ऊपर चिनूक। इसको तो आप लोग आइडिया लग गया होगा कि कहाँ किसने इसको डेवलप किया है। देखो डेवलप इसको अमेरिका के द्वारा ही किया गया है, तो अमेरिकन जो रोटोक्राफ्ट कंपनी है वाइटॉल, और साथ साथ इसको मैन्युफैक्चर किया गया है बोइंग वाइटॉल के द्वारा, ठीक है, जो कि एयर अमेरिकन एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चर है। तो ध्यान रखना अमेरिका कॉन्टेक्स्ट में इसको यूज करेंगे, और अगर कल को मेंस में क्वेश्चन आता है इंडिया यूएस रिलेशनशिप के रिगार्डिंग, तो वहां पर भी आप चिनूक का एग्जाम्पल दे सकते हो, ठीक है। तो ये थे कुछ टॉपिक्स आज के जो टॉपिक डिस्कस किए, इसके बेसिस के ऊपर मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ गल्फ ऑफ ओमान के रिगार्डिंग, इसका मुझे कॉमेंट्स में बताना, ठीक है, कि क्या सही आंसर होना चाहिए, फिर इसको कल डिस्कस कर लेंगे। उसी तरह से ट्रू फॉल्स के अंदर ये तीन क्वेश्चन मिले हैं आपको, इनका भी मुझे बताना कि कौन सा इनमें से सही है, कौन सा यहाँ पर गलत है। हाँ जी, सैटरडे को मैंने आपको सी सेट का क्वेश्चन दिया था, आप में से काफ़ी लोगों ने इसको अटेम्प्ट किया है, हालांकि पहले एक दिन नहीं किया था, फिर नेक्स्ट डे आपने कर लिया। अब देखो यहाँ पे समझने की कोशिश करना, किसी लोगों ने, कुछ लोगों ने ये भी लिखा है सर बन नहीं पाया, डोंट वरी, अब इसको कोशिश करते हैं अटेम्प्ट करने की। देखो यहाँ कह रहा है पांच स्टेटमेंट है पी क्यू आर एस टी, और उसके रिगार्डिंग कुछ कंडीशन बता रखी है। सर क्या कंडीशन है? कंडीशन ये है कि अगर पी सही है तो क्यू भी सही होगा और एस भी सही होगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना। पर इसका मतलब बस इतना ही है, मतलब अगर मान लो पी गलत है तो क्या क्यू क्या होगा, एस क्या होगा, इसका हमें बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। समझने की बात करना, वो कह रहा है अगर पी सही है ना तब क्यू और एस बिल्कुल सही है, तो ये बात ठीक है, पर अगर पी गलत है उसके रिगार्डिंग हमें उसने कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी, ठीक है सर, चलो ये बात हमें पता लग गई। सेकंड स्टेटमेंट हमें क्या कह रही है, अगर आर और एस ये ट्रू हैं तब टी गलत है,
ठीक है ना। तो ये चीज़ भी हमें पता होनी चाहिए, पर इसका उल्टा हमें कुछ आइडिया नहीं है कि अगर मान लो सिर्फ इन दोनों में से एक ठीक है या दोनों गलत हैं तब टी ट्रू है तो टी फॉल्स है, हमें उस चीज़ का बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। आइडिया इस चीज़ का ही है कि दोनों सही होते हैं तब टी गलत होता है, ठीक है। अगर इतना पता लग गया तो एक बार पहली स्टेटमेंट देखते हैं। वो कह रहा है कि अगर टी ट्रू है, इफ टी इज ट्रू, तो क्या होना पड़ेगा, कम से कम एक पी या आर, पी और आर में से किसी ना किसी एक को गलत होना ही पड़ेगा। अब खुद सोचो, टी यहाँ पे हमें देखने को मिलता है, दूसरी स्टेटमेंट यही तो बोल रही थी कि टी गलत है, टी गलत है तो मतलब दोनों के दोनों आर और एस को ट्रू होना पड़ेगा, ठीक है ना। अगर टी सही है मतलब, अगर टी सही है इसका मतलब कहीं ना कहीं ये नहीं होगा कि इसका उल्टा, उसका उल्टा मतलब कि आर या एस में से एक ना एक तो कोई गलत होगा ना, क्योंकि अगर दोनों सही होते तो, तो टी गलत हो जाता, पर टी हमारे पास है ट्रू, टी ट्रू है मतलब आर और एस में से कोई ना कोई तो गलत है, ठीक है। At least one of R and S must be false, ठीक है ना। तो अगर मान लो एस फॉल्स है
अगर एस फॉल्स है तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि पी भी फॉल्स होगा, क्योंकि आप नोटिस करो अगर पी ट्रू होता तो एस भी ट्रू होता, पर अगर एस फॉल्स है तो पी को डेफिनेटली ट्रू होना ही, पी को डेफिनेटली फॉल्स होना ही पड़ेगा। तो इसका मतलब ये बात भी ठीक है, ठीक है ना। तो यहाँ पे पॉइंट क्या हुआ, तो पी भी फॉल्स होना पड़ेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो बात कह रहा है ना कि at least one of P और आर मस्ट बी फॉल्स, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। क्यों करेक्ट है? क्योंकि टी का गलत, गलत होने का मतलब क्या है, सॉरी टी के सही होने का मतलब क्या है कि आर और एस में से कोई ना कोई एक गलत होगा, और एस के गलत होने का मतलब हुआ कि पी भी गलत होगा। तो वन ऑफ आर और पी मस्ट बी फॉल्स, ये बात बिल्कुल करेक्ट हो जाएगी। मुझे पता है थोड़ा टेक्निकल है, थोड़ा समझने में मुश्किल आता है कई बार, पर कर सकते हो थोड़ा और प्रैक्टिस करके। दूसरा स्टेटमेंट देखो, दूसरा कह रहा है अगर क्यू ट्रू है तो पी को भी ट्रू होना पड़ेगा। ये, ये वाला इजी है। यहाँ देखो क्या रहा है कि अगर क्यू ट्रू है तो पी को भी ट्रू होना पड़ेगा। ये बात ठीक नहीं है। उसने हमें बोला क्या था, पी ट्रू है तो क्यू ट्रू होगा, पर अगर क्यू ट्रू है तो क्या जरूरी है कि पी भी ट्रू हो? नहीं, पी फॉल्स भी तो हो सकता है। उसने सिर्फ हमको ये बोला है कि हाँ पी सही है तो क्यू का पक्का सही होना पड़ेगा, पर क्यू सही है इसका मतलब ये नहीं है कि पी भी सही है, नहीं, क्यू सही है कि मतलब पी सही भी हो सकता है, पी गलत भी हो सकता है। तो दूसरी स्टेटमेंट हमारी गलत हो जाएगी, पहली ठीक है दूसरी गलत है, तो सही आंसर क्या बना, option number A one only. अगर किसी को डाउट है तो दोबारा एक बार प्लीज सुन लेना, मुझे पता है समझने में कई बार दिक्कत आती है, पर कहीं ना कहीं आपको और प्रैक्टिस करने की जरूरत है इस चीज के अंदर, राइट। अब आज का तो ये क्वेश्चन हो गया, कल के लिए आपको ये मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, ये वाला थोड़ा ईजी क्वेश्चन है, ठीक है, एक बार ट्राई करना, हो जाना चाहिए, ठीक है।
हमारा अगला आर्टिकल वॉरशिप्स से रिलेटेड है, जो कि हाल फिलहाल में ऐसे दो वॉरशिप्स थे जिसको कि चेन्नई शिपयार्ड में लॉन्च किया गया। इसको बनाया किसने है? ये जी आर एस ई, ये Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited से। तो जो दो शिप्स हैं उसमें एक है अंजदीप और दूसरा है संशोधक। तो अंजदीप जो है ये हमारी तीसरी anti submarine warfare shallow watercraft है और संशोधक हमारा सर्वे वेसल है, सर्वे वेसल लार्ज, ये चौथा सर्वे वेसल लार्ज है। तो इन दोनों के बारे में एक बार समझ लेते हैं कि ये A S W C, A S W, A S W S W C क्या है और एस वी एल क्या होते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं anti submarine warfare shallow watercraft के बारे में। देखो ये एंटी सबमरीन वॉरफेयर होती हैं, कभी भी जब भी हमें कभी मान लीजिए लड़ाई करनी है इंडियन नेवी के हिसाब से, तो ये सब इंडियन नेवी के लिए ही बिल्ड होती हैं। और इनका बेसिकली इससे पहले अभय क्लास के कुछ कॉर्वेट्स होते थे, उनको रिप्लेस करके अब ये हमारे पास आ गई हैं। जो पुराने दो थे उनका नाम था अर्नाला और अंद्रोथ, और जो इस बार आए हैं उनका नाम है अंजदीप। थोड़े कठिन से नाम है, मॉडर्न नेम जैसे कुछ लग रहे हैं कि अपने बच्चों के नाम ऐसे कुछ रख सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, बच्चे परेशान हो जाएंगे। तो ये जो अंजदीप, अर्नाला, अंद्रोत, ये सब क्या हैं? ये सब हमारे लिए एंटी सबमरीन वॉरफेयर्स हैं, ठीक है, लड़ाई वगैरह में काम आएंगे ये लोग अंडर वाटर। फिर इसके बाद इनकी कुछ और भी लेकिन अच्छी कैपेबिलिटीज़ होती है, सिर्फ वॉरफेयर में ही नहीं बल्कि ये लोग लो इंटेंसिटी मैरीटाइम ऑपरेशन तो चलो ये करते ही हैं, बट माइन लेइंग ऑपरेशन में भी काम आ जाते हैं। कभी-कभी फुल स्केल सर्वेलेंस करने के लिए सब सरफेस लेवल पर भी ये लोग ए एस डब्ल्यू ऑपरेशंस में एयरक्राफ्ट के साथ में वो सब भी काम देख लेते हैं। जब हम लोग लार्ज या फिर सर्वे वेसल लार्ज शिप्स की बात करते हैं, एस वी एल की बात करते हैं, तो यहाँ पर इसके पहले संधायक क्लास था जिसको कि अब रिप्लेस किया गया है संशोधक क्लास से, ठीक है, याद रखना। इसमें इसके पहले संधायक, निर्देशक और इक्षक ये तीन थे, अब ये चौथा या संशोधक। तो इनके अगर हम लोग कुछ प्राइमरी रोल के बारे में बात करें तो ये लोग हाइड्रोग्राफिक सर्वेज, जो भी हमारे मान लीजिए पोर्ट्स हैं या फिर नेविगेशन चैनल्स हैं जहाँ से सारे शिप्स गुजरते हैं, उन सब का पूरे फुल स्केल पर कोस्टल और deep water hydrographic surveys conduct करते हैं। साथ ही साथ ये लोग ओशनोग्राफिक और जियोफिजिकल डेटा भी कलेक्ट कर लेते हैं, जिसको कि हम लोग या तो डिफेंस में यूज़ कर लें या फिर सिविल एप्लीकेशंस में यूज़ कर लें, दोनों जगह पर काम आ जाते हैं। और इनका एक बहुत ही डिफरेंट रोल है, सेकेंडरी रोल आप बोल सकते हो, जिसमें कि ये लोग as a hospital ships emergency situation में भी इस तरीके से भी यूज़ कर लिए जाते हैं।
नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं, that is exercise Khan quest. बिल्कुल छोटा सा ही टॉपिक है। तो इंडियन आर्मी कंटिंजेंट जो था उसने पार्टिसिपेट किया कहाँ पे, एक्सरसाइज खान क्वेस्ट कहाँ पर, मंगोलिया के अंदर। तो मंगोलिया के डेफिनेटली आपको लोकेशन तो पता है, ठीक है ना, रशिया और चाइना के बीच में आपको एक कंट्री देखने को मिल जाएगा, राइट। तो यहाँ पर इसको को स्पॉन्सर किया गया किसके द्वारा, मंगोलियन आर्म्ड फोर्सेज और यूएस की तरफ से, यूएस आर्मी पैसिफिक कमांड की तरफ से। तो एक तरह से ना ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया और इनके बीच में है, नहीं, यहाँ पर एक multinational peace keeping joint exercise थी जहां पर 20 कंट्रीज से, ठीक है, मिलिट्री कंटिंजेंट्स और ऑब्जर्वर्स का पार्टिसिपेशन हमें देखने को मिला। अब ऐसा क्यों किया गया? देखो ऐसा इसलिए किया गया ताकि इन जो डिफरेंट डिफरेंट पार्टिसिपेटिंग नेशंस है ना, इनके बीच में हम इंटरऑपरेबिलिटी को हम यहाँ पर बढ़ा पाएं। एक बात ध्यान रखना, इंडियन आर्मी की तरफ से कौन गया था? इंडियन आर्मी की तरफ से जो कंटिंजेंट था वो था गढ़वाल राइफल्स का। और यहाँ पर दरअसल में बात पता क्या हुई, यूएन पीस कीपिंग मिशंस के बारे में बात हुई। अब आप लोग जानते होंगे यूएन पीस कीपिंग के बारे में, जहां कहीं भी दुनिया में लेट्स से कोई कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है तो वहां पर कॉन्फ्लिक्ट से हम कैसे पीस की तरफ, कैसे शांति की तरफ हम ट्रांजिशन कर सकते हैं, वहां पर यूएन पीस कीपर्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है, ठीक है। और आप जानते हैं कि यूएन पीस कीपर्स को बोला गया है कि आप लोगों ने मतलब हथियार या फोर्स का यूज नहीं करना, एक्सेप्ट जब आप किसी, आप डिफेंस के केस में, मतलब सेल्फ डिफेंस के केस में आप उसको यूज कर सकते हो। अदरवाइज इनकी कोशिश यही होती है कि यहाँ पर हम पीस कीपिंग के अंदर काम करें, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट से हम पीस की तरफ लाने के अंदर कोशिश करें। इंडिया हो गया, बांग्लादेश हो गया,
इन कंट्रीज ने बहुत अच्छा खासा कंट्रीब्यूट किया है, ठीक है, यूएन पीस कीपिंग के अंदर, और इसी इनको ना ब्लू हेलमेट्स के नाम से, ठीक है, ब्लू बैरेट्स के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। आप सभी ने ये चीज़ें पहले भी पढ़ी हुई हैं, राइट। तो ये थे कुछ आज के टॉपिक जो हमें डिस्कस करने थे, ठीक है। कल मैंने आपको एक छोटा सा होमवर्क दिया था हड़प्पन साइट के बारे में, तो बिल्कुल यहाँ पर आप सभी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। इसका आंसर होगा सौगौड़ा, ठीक है। दरअसल में चानूदारा और कोट दीजी ये तो हम पढ़ते ही हैं हमेशा, I am very sure Harappan sites जब भी आपने सुना होगा। देसालपुर का कई बार नाम मिस हो जाता है, पर this is also an Harappan site. या फिर आप ऐसा भी ध्यान रख सकते हो, जो सौगौड़ा है ये दरअसल में अशोकन एरा जो मौर्यन टाइम्स के था ना, उस टाइम पे हमें साइट देखने को मिल जाती है। इनफैक्ट यहाँ पे हमें एक अशोकन एरा के टाइम की कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन भी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जो कि किस पर्टिकुलर, अ, अ, उसमें है, प्राकृत में हमें देखने को मिल जाती है इन द ब्रह्मी स्क्रिप्ट। तो ये आपने अशोकन पिलर्स के बारे में पढ़ा होगा ना, तो डेफिनेटली आपको पता होता कि ये मौर्यन साइट है ना कि एक हड़प्पन साइट है, तो आप यहाँ पे अकॉर्डिंगली आंसर कर देते। अब देखो एक छोटा सा क्वेश्चन मैंने और पूछ रहा हूँ, बल्कि इनका आंसर मैं बता ही दूंगा। देखो ये वाला क्वेश्चन ना कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर सबसे लंबा दिन कब होता है, ये 2022 में भी पूछा था and I think same question या सिमिलर क्वेश्चन 2019 में भी पूछा गया। तो आप लोग जानते होंगे, देखो दरअसल में जो सबसे लंबा दिन, ठीक है, मैं थोड़ा सा अगर आपको बनाने की कोशिश करूं, ये आपका इक्वेटर हो गया, ठीक है, ये आपका यहाँ पे मैं थोड़ा जस्ट आपको आइडिया देने के लिए कर रहा हूँ, एग्जैक्ट नहीं है। ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हो गया, ठीक है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन हो गया। तो देखो जब हम बात करते हैं ना, ये मान लो हमारा सूरज है, तो सूरज ना जब जून के टाइम पर, मतलब 21 जून को हमें डायरेक्टली मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के सामने देखने को मिलता है, और वही टाइम होता है जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर हमें सबसे लंबा दिन देखने को मिलता है। तो दरअसल में यहाँ पे हम बात किसकी कर रहे हैं, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं second half of the month of June की, ठीक है, 21 जून है ना। तो जैसे कल था क्या हमारे सामने, समर सॉल्स्टिस हमें देखने को मिला, ये सबसे लंबा दिन होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर। फिर ये धीरे धीरे नीचे आता है, सितंबर के टाइम पे जो सूरज होता है हमें इक्वेटर के पास देखने को मिलता है, अकॉर्डिंगली नीचे जाता जाता ये कैप्रिकॉन, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के सामने पहुंचता है अराउंड 22 दिसंबर के ऊपर, ठीक है। फिर ये वापस आता है मार्च के अराउंड ये पहुंच जाता है इक्वेटर के पास, एंड वापस से 21 जून के अराउंड यहाँ पे हमें देखने को मिलता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के सामने, ठीक है। तो इसलिए 21 जून सबसे गर्म दिन मानते हैं एक तरह से, ठीक है, मतलब one of the hottest days होता है। और उसी तरह से जब कैप्रिकॉन के सामने जब सूरज आता है 22 दिसंबर को, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में उस टाइम पे काफी ठंड होती है, ठीक है। तो 21 जून समर सॉल्स्टिस, 22 दिसंबर विंटर सॉल्स्टिस हमें देखने को मिलता है। एंड यही पर्टिकुलर डे होता है, 21 जून का दिन ही है जब हम क्या मनाते हैं, जब हम मनाते हैं इंटरनेशनल डे फॉर योगा, ठीक है। आप सभी ने I am sure कल योग भी किया होगा, ठीक है। दरअसल में हुआ क्या था, 2014 में हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने यूएन जनरल असेंबली के अंदर बोला था कि हमें 21 जून को सेलिब्रेट करना चाहिए एज अ योगा डे, ठीक है। और 2015 से फिर हमने international day of yoga celebrate करना स्टार्ट कर दिया था। बाकी योगा के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, जैसे आप लोग अपने आर्ट एंड कल्चर में षड दर्शन के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो जो हमारे छह स्कूल्स हमें देखने को मिलते थे एंशिएंट इंडिया के फिलोसफी के अंदर, तो योग भी उनमें से एक है। और इसको प्रोपाउंडर इसके कौन माने जाते हैं? सेज पतंजलि, ठीक है। और योग का मतलब और कुछ नहीं, बस सिंपल सा मीनिंग है कि हमारा और सुप्रीम रियलिटी के बीच में एक तरह का यूनियन हो, तो ये इस यूनियन को ही, ठीक है ना, union of self with the supreme reality, इसी को एक तरह से योग बोला जाता है। गेटिंग द पॉइंट? तो ये कुछ पॉइंट्स है जो हमें डिस्कस करने थे। तो सेम क्वेश्चन 2019 में भी था, 22 में भी था, तो आर्ट एंड कल्चर भी थोड़ा डिस्कस कर लिया, ज्योग्राफी भी डिस्कस कर ली और करंट तो डिस्कस कर ही लिया, ठीक है ना। तो ये कुछ चीज़ें थी। देखो एक दो स्टूडेंट्स ने कुछ पूछा था कि सर ये समझ नहीं आया कि कैसे किया था। देखो सिंपल सी चीज़ है, जब भी आपको कोई चीज़ देखना हो ना कि आ, कोई चीज़ इकट्ठी हो रही है, तब वहाँ पर हम उसका एलसीएम लेते हैं। लेट्स से मैं अब आपको बोलता हूँ कि आ, मैं क्लास करने जाता हूँ हर चौथे दिन, ठीक है, आप जाते हो एवरी फिफ्थ डे, कोई तीसरा बंदा जाता है एवरी सिक्स डे। ऐसे केसेस के अंदर मुझे बताओ कि हम इकट्ठे किस दिन मिलेंगे। तो उस केस में हमें जब ये फाइंड करना होता है ना कि कॉमन हम कब हो रहे हैं, तो इन सबका हमें एलसीएम ही लेना होता है। ऐसे आप लोगों ने ना एलसीएम वाला चैप्टर खोलना, मैंने आपको सीसेट के अंदर पढ़ाया भी है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अंदर ऐसे मल्टीपल क्वेश्चंस आ चुके हैं जहां पर हमें ये चीज बताई गई है। और इवन ये जो ट्रैफिक सिग्नल वाला क्वेश्चन था ना, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। आप लोगों ने अगर अच्छे से पिछले दस साल के पेपर किए होंगे, वहां पर भी इतना था कि उन्होंने रेड टू ग्रीन का बोला था, पर ग्रीन टू रेड इसमें एक एडिशनल चीज आ गई, अदरवाइज ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही था। तो जब भी ऐसा होता है ना कि हाँ एक पर्टिकुलर टाइम के बाद चीजें हो रही हैं, तो वहां पर आप उसका एलसीएम फाइंड करो और वहां पर कॉमन टाइम आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें सिंपली क्या करना था, 25, 60 और 39 का पहले एलसीएम लिया, फिर उसको डबल कर दिया एंड अकॉर्डिंगली हमारा आंसर आ गया 410, ठीक है। तो इसलिए मैं बोल रहा था कि ये क्वेश्चन डुएबल था। गेटिंग द पॉइंट? ठीक है सर, एक ये वाला कल होमवर्क दिया था, इसका भी देख लेते हैं। देखो बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये भी, मतलब टू बी वेरी ऑनेस्ट, मतलब मैं फिर से बता रहा हूँ, कोई ये मत लिख देना कि सर आप गलत कह रहे हो, मैं बिल्कुल अग्री करता हूँ। CSAT 2023 was a tough paper but some questions were doable, जैसे उसमें से ये भी एक क्वेश्चन था, इसको समझते हैं। A principal P becomes Q in one year when compounded half yearly with R percent annual rate of interest. If same principal P becomes Q in one year when compounded annually with S percent, तो R R S के बीच में हमें देखना है। देखो मान लेते हैं कि P की वैल्यू है 100, एग्जाम्पल लेके चलते हैं कि आपका कुछ प्रिंसिपल था, वो कुछ टाइम के बाद Q बन गया, मान लो वो 200 हो गया, मतलब आपने बैंक में जमा किए 100 रुपये, कुछ समय बाद वो 200 रुपया हो गया, कुछ समय मतलब एक साल के बाद वो 200 रुपया हो गया, ठीक है। तो उसने बोला दो तरह से 200 हो सकता है, कैसे? एक तो आपने इसके ऊपर कुछ आर परसेंट इंटरेस्ट रेट लगाया, ठीक है, और दूसरा लगाया आर परसेंट, सॉरी हाँ, एक था हाफ ईयरली लगाया और एक था वन ईयर में। तो एक मान लो इस तरह से जा रहा है कि 100 का डायरेक्टली 200 हो गया, और एक था कि 100 से पहले वो कुछ बना और इसके बाद ये कुछ बना।
गेटिंग द पॉइंट? तो ये जो, अ, एनुअली वाला है उसकी वैल्यू क्या है, उसकी वैल्यू है एस परसेंट, ठीक है, मैंने गलती से उल्टा लिख दिया। अ, अ, एनुअली वाले की वैल्यू क्या है, एस परसेंट, और जो इस तरह से सेमी एनुअली हो रहा है उसकी वैल्यू क्या है, आर परसेंट। अब आप मुझे खुद बताओ, जब ऐसा केस है, एक चीज 100 से 200 डायरेक्टली हो रही है, तो यहाँ पे इंक्रीज ज्यादा हुआ होगा ना। समझने की कोशिश करो। जैसे मान लो मैं आपको बोलता हूँ डिस्काउंट की, या डिस्काउंट नहीं, अ, मल्टीपल जब इंक्रीज होता है, ये मल्टीपल टाइम इंक्रीज हो रहा है, तो इसका एक सिंपल फॉर्मूला होता है A plus B plus A B by hundred. क्योंकि आपने यहाँ पर कुछ परसेंटेज इंक्रीज किया, मान लो ए परसेंट, और यहाँ पर इंक्रीज किया बी परसेंट, तो इसका मतलब ए प्लस बी नहीं होता, इसका मतलब होता है A plus B plus A B by hundred, extra भी तो होता है। अगर मैं मान लो आपको बोल दूं कि कोई 100 रुपए की चीज है, इसमें पहले मैंने 10% इंक्रीज किया, फिर वापस से 10% इंक्रीज किया, तो क्या मैं ये बोल दूंगा क्या कि 20% इंक्रीज हुआ? नहीं, ऐसे नहीं बोल सकता, क्योंकि पहले 100 का 10% 110 बनेगा, फिर 110 का 10% बनेगा, वो 121 बनेगा। गेटिंग द पॉइंट? तो यहाँ पर ना एक एक्स्ट्रा कुछ वैल्यू भी आती है ए बी बाई हंड्रेड। तो अगर मान लो सिंपली अगर एस और आर, अगर एस और आर सेम हुए होते तो नीचे वाली वैल्यू तो ज्यादा आ रही होती, पर वो कह रहा है वैल्यू, वैल्यू तो सेम है दोनों केस में। तो यहाँ पर ना जो आर की वैल्यू होगी वो कम रही होगी। क्यों? अगर आप खुद सोचो ना कि मान लो अगर ये है 10%, मान के चलते हैं अगर ये 10%, तो क्या आर की वैल्यू मतलब आर, आर बाई टू की वैल्यू, मतलब क्योंकि मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया ना, क्या 5% और 5% हो सकती है? नहीं हो सकती, क्योंकि 5% और 5% होती ना तो five plus five ten plus extra भी तो आता। तो ये एक्स्ट्रा वाला पार्ट आया है ना, उस वजह से ये 5 से छोटा ही होना पड़ेगा। बेसिकली आर बाई टू की वैल्यू 5 से छोटी होनी पड़ेगी, तो आर की वैल्यू 10 से छोटी होनी पड़ेगी। इसलिए आपका आंसर क्या बनेगा, S will be greater than R. समझ पाए या नहीं समझ पाए? ठीक है, मैं एक बार दोबारा से समझा देता हूँ, समझना। मान लो ये है आपका 100 वैल्यू और जाना है आपको यहाँ पे, ठीक है। एक तरीका है ये, मान लो ये है 10% का, ठीक है सर, और दूसरा तरीका है ये इस तरह से। अब क्योंकि 10% है, दो पार्ट्स में डिवाइड हुआ है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मान लो 5% और 5%, एग्जाम्पल लेके चलते हैं। तो क्या ये 5% अगर होगा, मान लो 100 से ये 200 जाना है, तो अगर 5% और 5% तो नेट इंक्रीज कितना हुआ, A plus B plus A B by hundred. तो ये वैल्यू तो 10 से ज़्यादा आ गई, पर हमें तो जो स्टार्टिंग में थी और एंडिंग वैल्यू तो सेम है। तो कहने का मीनिंग क्या, ये 5 से ना छोटा होना पड़ेगा। तो जो आर बाई टू की वैल्यू है ना, it must be less than 5, और आर की value must be less than 10। तो एस की वैल्यू 10 थी, आर की वैल्यू लेस देन 10 है, तो आंसर क्या बना हमारे पास, option number C will be the correct answer. आप इसको फॉर्मूलाज के अंदर डाल के चेक करना चाहो वो भी तरीका ठीक है, पर थोड़ा लंबा हो जाएगा। इसलिए अगर आप डायरेक्टली सोचोगे ना, तो जब भी हम किसी चीज़ को मल्टीपल टाइम्स कंपाउंडिंग करते हैं तो वहां पर हमें ज़्यादा बेनिफिट होता है। जैसे इस केस में देखने को मिला, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब ना ज़्यादा होता है तो मल्टीपल कंपाउंडिंग में आपका एंड वैल्यू ज़्यादा होती है, ठीक है। तो इसलिए इसका डायरेक्ट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
सैल्वेक्स। अब सर सैल्वेक्स क्या है? देखो सैल्वेक्स समझना, इसकी full form salvage and explosive ordnance disposal exercise, किसके बीच में सर? इंडिया एंड यूएसए के बीच में।
सर ये तो समझ आ गया, चलो इंडिया और यूएसए के बीच में है, पर ये सैल्वेज मैरीटाइम क्या होता है और ये जो एक्सप्लोजिव ऑर्डिनेंस, ये इन इन सभी चीज़ों का क्या मतलब है? देखो मैं समझाता हूँ दोनों का मतलब। एक होता है मैरीटाइम, मैं समझा एक सेकेंड, मैरीटाइम सैल्वेज, इसको समझते हैं। देखो कभी आपने नोटिस किया है कि कई बार लेट्स से कुछ ओशियन या सी के अंदर कई बार लेट्स से हमारे कुछ वेसल्स फंसे हुए हैं, कुछ कार्गो मान लो फंसा हुआ है और हमें डर है कि कहीं ना कहीं हमारी शिप्स हैं वो डैमेज हो सकती हैं, हमारा जो कार्गो डैमेज हो सकता है और वहाँ पर जो इन्वायरमेंट है, जो मैरीन इन्वायरमेंट है वो भी डैमेज होगा, ठीक है। किसी भी कारण की वजह से कई बार अच्छे साइक्लोन आ गया, कुछ नेचुरल डिजास्टर आ गया, कोई और एक्सीडेंट आ गया या कोई भी ऐसे सर्कमस्टांसेस हो गए, तो कुछ भैया इन जो हमारे कार्गोज हैं, कुछ वेसल्स हमारी जो फंसी हुई हैं, इनको कुछ ना कुछ असिस्टेंस तो देनी पड़ेगी ना, नहीं तो ये डूब जाएंगे, इनको कुछ इश्यूज आ जाएंगे, ठीक है ना। तो ऐसे टाइम के ऊपर हम क्या करते हैं, हम सैल्वेज ऑपरेशंस रन करते हैं, ठीक है। इसी को बोलते हैं मैरीटाइम सैल्वेज। बेसिकली आप क्या करते हो, आप अपने वेसल्स की, आप अपने कार्गो की, जो भी आपके वैल्यूएबल एसेट्स हैं और साथ साथ वहाँ का जो मरीन इन्वायरमेंट है उनको हम कैसे प्रोटेक्ट कर पाएँ, उसी को बोलते हैं मैरीटाइम सैल्वेज। तो हमारी कुछ टेक्निक्स होती हैं, कुछ इक्विपमेंट होता है कि ऐसे समय के अंदर कैसे काम करना है। तो ये एक, एक, एक तरह की एक्सरसाइज हमें इंडिया और यूएस के बीच में देखने को मिली है, जहाँ पर सैल्वेज की बात हो रही है, मैरीटाइम सैल्वेज की। उसी तरह से EOD, explosive ordnance disposal. Sir इसका मतलब क्या होता है? देखो इसका मतलब आप लोगों ने कई बार देखा होगा ना, कुछ हमारी एक्सप्लोजिव डिवाइसेज होती है जो फट सकती हैं, ठीक है ना। तो वहां पर हम उनको कैसे उनको सेफली आइडेंटिफाई करें कि भैया ये बम है, ये फटने वाला है या नहीं फटने वाला, उनको असेस करें, ठीक है ना। और उस वहां पर भी जो लोग हैं, जो आसपास का एरिया है, हम उसको कैसे प्रोटेक्ट कर पाएं, ये सारी चीज़ें। तो इस पर्टिकुलर ईओडी के अंदर क्या हुआ, इंडिया और यूएस कैसे कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेट करेंगे, बेसिकली डिटेक्शन कैसे करनी है, यहाँ पर भी नई नई टेक्निक्स हैं, एक्सरे वगैरह तो आप सभी जानते ही होंगे, आपको मेटल डिटेक्टर्स हो गया, आपके स्पेशलाइज्ड रोबोट्स हो गया, ये कैसे काम कर सकते हैं। तो इंडिया और यूएसए के जो थ्रू ये एक्सरसाइज हो रही है आपस में बीच में सेल्वेक्स नाम की, तो ये दोनों चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। एक दोनों दूसरी कंट्रीज एक दूसरे से सीख सकती हैं, कहीं ना कहीं चीज़ों को अकॉर्डिंगली वर्क कर सकती हैं, तो एक साथ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करेंगी। ध्यान रखना इंडिया और यूएस इस तरह की एक्सरसाइज के अंदर 2005 से पार्टिसिपेट कर रही हैं, आपको ये लैंड में भी और सी में भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। इससे होगा क्या, एक दूसरे की बेस्ट प्रैक्टिसेस हम जानेंगे। इंडिया की तरफ से I N S निरीक्षक हो गया और यूएस नेवी की तरफ से यूएसएनएस सेल्वर यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, जिमेक्स 2023। जिमेक्स का मतलब क्या है? देखो जिमेक्स आया है जापान से और इंडिया से, ठीक है, जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज, इसी को बोलते हैं जिमेक्स। और नाम से सर क्लियर हो गया, इंडिया और जापान के बीच में एक तरह की मैरीटाइम एक्सरसाइज हो रही है, ठीक है। कहाँ पर हो रही है सर ये? विशाखापट्टनम के अंदर, ठीक है। तो इंडिया की तरफ से जो हमारी इंडियन नेवी है ठीक है, उसकी तरफ से आपको देख रहे हो अलग अलग आईएनएस, जैसे आईएनएस दिल्ली हो गया, आईएनएस कमोर्ता हो गया, आईएनएस शक्ति, डॉर्नियर और शिप बॉर्न हेलीकॉप्टर्स हमें यहाँ पे देखने को मिले हैं, जबकि जापान की तरफ से जेएस स्माइडर यहाँ पे हमें देखने को मिल गया है। यहाँ पर जिमेक्स 2023 में ना दो फेजेस होंगे। एक होता है आपका हार्बर फेज। हार्बर फेज का मतलब जो आपका बंदरगाह के ऊपर होगा, ठीक है, जो आपका पोर्ट वाली साइड पर जहाँ पे आप कहीं ना कहीं कार्गो डिस्चार्ज करते हो, वो वाली चीज़ हार्बर बोलते हैं उसको, जो बंदरगाह। और दूसरा हो जाएगा आपका सी के अंदर। तो ये दो तरह से इस फेज को हमें देखने को मिलेगा जिमेक्स 2023 एक्सरसाइज। तो आई होप आप इसको समझ गए होंगे कि ये जापान और इंडिया के बीच में हो रही है। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, दैट इज क्लस्टर म्यूनिशन। इसको समझते हैं। देखो दरअसल में ना मैं समझाता हूँ, ये जैसे आप एक ना बॉम्ब की तरह समझो, ठीक है ना, ये एक मान लो एक बॉम्ब है और इसके अंदर बहुत सारे और छोटे-छोटे बॉम्ब्स हैं। तो होता पता क्या है, मान लो हमने ये बॉम्ब छोड़ा, ठीक है ना, मान लो इधर से मैंने इसको बॉम्ब को फायर किया, तो रास्ते में पता क्या होगा, ये बॉम्ब ऐसे खुल जाएगा, ठीक है, मैं समझाता हूँ इसको एक मिनट। ये जैसे ऐसे बॉम्ब गया, इसके अंदर छोटे-छोटे इसके बॉम्ब इस तरह से जो, अ, ब्लू कलर के ये जो आपको दिख रहे हैं ना, इस तरह के छोटे-छोटे बॉम्ब्स हैं। तो रास्ते में हवा में क्या होगा, ये बॉम्ब बड़ा वाला बॉम्ब ये खुल जाएगा, तो कोई छोटा बॉम्ब इधर गिरेगा, कोई इधर गिरेगा, कोई इधर गिरेगा, कोई इधर गिरेगा, कोई इधर गिरेगा। तो हो क्या रहा है, एक बॉम्ब के माध्यम से ना आपने उसके अंदर इतने सारे बॉम्ब डाल दिए कि जब वो हवा में खुला तो बहुत सारे बॉम्ब अलग-अलग जगह पे गिरे। इसी को बोलते हैं क्लस्टर म्यूनिशन। सर ये तो बड़ा खतरनाक लग रहा है। हाँ जी बिल्कुल। देखो यहाँ पर ना अगर आपको कहीं ना कहीं मल्टीपल टारगेट्स हिट करने हो तो आप देख रहे हो ये छोटे-छोटे बॉम्ब अलग-अलग जगह पे जैसे-जैसे गिरते रहेंगे अकॉर्डिंगली मल्टीपल टारगेट्स आपके हिट होते रहे हैं। इसी को बोलते हैं क्लस्टर म्यूनिशन। आई बात समझ में, मीनिंग समझ गए ना कैसे ये बॉम्ब हवा में जाके ऐसे खुल जाएगा और खुद जैसे ही खुलेगा तो अलग-अलग बॉम्ब्स अलग-अलग डायरेक्शन में जाके गिर जाएंगे। अभी क्या हुआ है ना, यूनाइटेड स्टेट्स ने बोला है कि हम यूक्रेन को मदद करेंगे और क्लस्टर म्यूनिशन उनको प्रोवाइड करेंगे ताकि जो रशियन फोर्सेस है उनको पीछे धकेला जा पाए। अच्छा सर ये तो काफ़ी मेजर कदम है, बिल्कुल सही बात है, पर देखो इन क्लस्टर म्यूनिशन का ना एक बहुत ही मेजर इशू है। सर वो क्या इशू है? देखो इशू ये है कि इनकी डेड रेट बहुत ज़्यादा है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर डेड रेट, डेड रेट का मतलब होता है फेलियर रेट। क्या मतलब? ये देखो, ये जैसे ये वाले सोचो, ये जो छोटे-छोटे मैंने बॉम्ब्स की बात करी ना, ये हमने अलग-अलग जगह पे गिरा तो दिए, अलग-अलग जगह पे जब हवा में खुला बॉम्ब तो अलग-अलग जगह पे गिरो तो सही, पर ऐसा भी देखा जाता है कि बहुत सारे ऐसे बॉम्ब होते हैं, छोटे बॉम्ब, वो फटते ही नहीं, ठीक है ना। आप लोग भी नोटिस करते होंगे ना कई बार आपने जैसे कुछ मान लो दिवाली के टाइम पे बॉम्ब जलाने की कोशिश करी, ठीक है ना, पर वो फटा ही नहीं, होता है ना ऐसा। तो कई बार इस बॉम्ब्स के तरह भी यही होता है। मान लो आपने ऐसे बॉम्ब गिरा तो दिए हवा में, जब वो बड़ा वाला बॉम्ब गया तो उसने छोटे-छोटे बॉम्ब अलग-अलग जगह पे गिरा तो दिए, पर वो फटा ही नहीं। तो फटता कब है सर? कई बार कई सालों के बाद फटता है, ठीक है ना। मान लो आपने इस बॉम्ब को कहीं यहाँ पे गिर गया, अब उस टाइम तो ये नहीं फटा, हो सकता है कि सालों बाद या कई दशकों बाद ये आके फट जाए, तो ये तो बड़ा खतरनाक चीज़ है। कल को पता नहीं 10 साल बाद तो सिचुएशन कुछ और होगी, वहां पर हो सकता है कोई और लोग आके रहने लग जाए, ठीक है ना, उस पर्टिकुलर जगह के ऊपर, और अचानक से एक दिन बॉम्ब फट जाए। तो ये बड़ी खराब चीज़ है इस क्लस्टर म्यूनिशन की। तो ये एक मेजर इशू यहाँ पे देखने को मिलता है। ठीक है, कई बार देखो इशू पता क्या है, आप नोटिस करोगे ये बॉम्ब का ना कई बार जो टारगेट होता है वो टारगेट से थोड़ा आगे पीछे भी जा सकता है, तो कहीं ना कहीं वहाँ के जो सिविलियन लोग हैं उनको भी खतरा होता है। तो इस तरह के मेजर इश्यूज हमें यहाँ पे क्लस्टर म्यूनिशन के देखने को मिलते हैं। थोड़ा मैं आपको इसकी हिस्ट्री बताता हूँ। 2003 में ना ईरान और यूएस का युद्ध हुआ था, उस टाइम काफ़ी इश्यूज देखने को मिले थे क्लस्टर म्यूनिशन के रिगार्डिंग। उसके बाद यूएस ने सोचा कि अब हम इसको नहीं यूज़ करेंगे आगे फ्यूचर के अंदर। तो सर अब कैसे यूज़ कर रहे हैं? देखो अब इन्होंने बोला है कहीं ना कहीं इसकी जो एफिशिएंसी है, जो यार अदर इशू से एक्यूरेसी है, वो इन्होंने इंप्रूव कर दिया कुछ पर्टिकुलर माध्यम के मदद से। तो कहीं ना कहीं अब एफिशिएंसी इंप्रूव है, तो ऐसे सिचुएशन अब नहीं देखने को मिलेगी, ऐसा यहाँ पे यूएसए का मामला है। अगर क्लस्टर मिशन की बात करूँ तो आप देख सकते हो लगभग 24 से 32 किलोमीटर अवे तक के टारगेट्स को स्ट्राइक कर सकता है, ठीक है ना। पर इश्यूज यही है कि ना कि एनवायरनमेंट के ऊपर इंपैक्ट आता है, ठीक है ना, वहाँ की लैंड को ये कंटामिनेट कर सकता है। प्लस साथ ही साथ क्योंकि प्रिसीजन टारगेटिंग उतनी है नहीं, तो कई बार सिविलियंस के ऊपर भी रिस्क आता है, और जब बहुत सालों बाद जब फटते हैं तो उसका भी अलग इशू आता है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि हमारे पास ना एक कन्वेंशन है। कन्वेंशन का नाम क्या है? कन्वेंशन ऑन क्लस्टर म्यूनिशन। इसको अडॉप्ट किया गया था 2008 के अंदर और इसको इन्फोर्स किया गया था 2010 के अंदर। यहाँ पर क्या होता है ना, क्लस्टर म्यूनिशन को आपका यूज़ करना, प्रोड्यूस करना, ट्रांसफर, स्टॉक पाइल करना, ये बिल्कुल मना है। अब आप लोग सोच रहे हो कि सर फिर यूएसए कैसे कर रहा है? देखो यूएसए इसलिए कर रहा है क्योंकि यूएसए ने इस कन्वेंशन को साइन ही नहीं कर रखा, ना यूएसए ने कर रखा है, ना ही यूक्रेन ने कर रखा है, ना ही आपके रशिया ने कर रखा है। जब इन्होंने करा ही नहीं है इस कन्वेंशन को साइन, तो उसको यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। ऊपर से आप बताओ, मैं थोड़ा सा और बताता हूँ, हमारा जो भारत है ना, उसने भी इसको साइन नहीं किया हुआ। इसके अलावा पाकिस्तान हो गया, उसने भी साइन नहीं किया, इसराइल ने भी साइन नहीं किया। तो ये कुछ कंट्रीज के बारे में आपको पता होना चाहिए जिन्होंने साइन नहीं किया, क्योंकि ऑप्शन एलिमिनेट करने में आपको हेल्प हो जाएगी। मान लो पूछ लेते हैं किस किस ने साइन किया, तो बस ये छह कंट्रीज का ध्यान रख लेना कि इन्होंने साइन नहीं किया, पक्का आपका आंसर निकल आएगा इनको एलिमिनेट करके, ठीक है ना। तो 120 से भी ज़्यादा कंट्री इनको साइन कर रखा है। एक चीज़ आपको और ध्यान रखनी है, ऐसे जो बॉम्ब होते हैं ना वो इंटरनेशनल लॉ के द्वारा जनरली प्रोहिबिट तब तक नहीं किए जाते अगर वो सिविलियन को टारगेट ना करें, ठीक है ना। तो इंटरनेशनल क्राइम कहीं ना कहीं तब माना जाएगा अगर मान लो ये जो बॉम्ब है किसी सिविलियन एरिया में जाके गिर जाता है, ठीक है ना। बाकी आप नोटिस कर सकते हो कन्वेंशन के बारे में तो हमने जान ही लिया है। सेक्रेटरी जनरल जो यूएन के होते हैं वो कहीं ना कहीं इस कन्वेंशन के डिपॉजिटरी होते हैं। माया ऑपरेटिंग सिस्टम, अब सर ये क्या चीज़ है? देखो अगर आपने ना पिछले कुछ टाइम के अंदर आपने न्यूज़ सुनी होगी तो हमें ना डिफरेंट डिफरेंट तरह के हमें डिजास्टर्स पिछले सॉरी डिजास्टर्स नहीं, हमें साइबर अटैक्स देखने को मिले हैं। सर जैसे कि देखो, जैसे कि आपने एम्स के ऊपर अभी सुना होगा ना पिछले टाइम के अंदर एम्स के ऊपर साइबर अटैक हुआ, बाकी चाइना की तरफ से हमारे ऊपर कुछ साइबर अटैक्स हो रहे हैं, बार बार देखने को मिलते हैं। मालवेयर अटैक्स बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं।
और इवन हमारे ना बहुत सारे ऐसे कुछ क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं जो हमारे देश की सिक्योरिटी के लिए, ठीक है ना, देश की जो प्रगति है उसको आगे बढ़ाने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। वहाँ पर भी हमें कुछ अटैक्स देखने को मिले हैं। तो इस वजह से ना मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस बहुत ही चौकन्नी हो चुकी है कि हमें ये जो मालवेयर अटैक्स है अपने ऊपर जो हो रहे हैं, इस तरह के जो इश्यूज हो रहे हैं, इनको कहीं ना कहीं कम करना है। और ऐसा देखा गया कि जैसे ना हमारे यहाँ पे जो आज के टाइम के ज़्यादातर जो ऑफिसेस हैं वहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं, विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम। आप लोग में से में से भी ना ज़्यादातर लोग विंडोज़ का ओएस यूज़ करते होंगे, पर हम इसको अब रिप्लेस कर रहे हैं किसके साथ, हम इसको रिप्लेस कर रहे हैं माया ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ। देखो एक्चुअल में आपको थोड़ा समझाता हूँ। आपने जैसे ना एप्पल का जो मैक होता है उसका सुना होगा मैक ओएस के बारे में, उस तरह विंडोज़ ओएस के बारे में सुना होगा ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। इसी तरह से ना एक लिनक्स होता है, ठीक है ना, लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में आपने सुना होगा। तो यहाँ पर क्या होता है ना, इसके अंदर ये ओपन सोर्स होता है, ठीक है ना, आप इसके अंदर अपने हिसाब से लिनक्स वगैरह के अंदर आप चेंजेस कर सकते हो। तो उबुंटू जो है ना वो दरअसल में इसी का ही फॉर्मेट है। उबुंटू क्या है, एक लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन ही है जो बिल्कुल फ्री होता है और ओपन सोर्स भी होता है। ओपन सोर्स का मतलब कि कोई भी इसके अंदर अपने चेंजेस कर सकता है। तो यहाँ पर ओपन सोर्स होने की वजह से क्या हो रहा है, हमारे जो सरकार है उसकी तरफ से ना इसके अंदर लिनक्स के अंदर कुछ चेंजेस करे गए हैं एंड अकॉर्डिंगली उन्होंने खुद का अपना एक नया ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया है जिसका नाम रखा गया है माया। अब फोकस यही है कि हमने इसको खुद बनाया है और डेफिनेटली हमने इसमें अंदर चेंजेस लेकर आए हैं, तो इसमें सिक्योरिटी का हम डेफिनेटली एस्पेक्ट यहाँ पे जोड़ सकते हैं ताकि कहीं ना कहीं साइबर अटैक्स यहाँ पे कम से कम हो पाए और मालवेयर अटैक्स की जो संख्या है उसमें कटौती लाई जा पाए। I hope आप माया ओएस के बारे में समझ गए होंगे। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is Swati mountains. Sir ये क्या चीज़ है स्वाति माउंटेन्स? देखो इसको समझते हैं। आपको लग रहा होगा कि शायद हम किसी पहाड़ियों की बात कर रहे हैं, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर हमारी इंडियन आर्मी ने ना एक नया जो रेडार है उसको यहाँ पर इंडक्ट किया है जिसका नाम है स्वाति माउंटेन। अब सर ये रेडार करता क्या है आखिर? देखो ये रेडार ना हेल्प करता है कि अगर मान लो आपको लोकेट करना हो कि सामने वाले जो दुश्मन है उसके पास कौन सी गन्स हैं, कहाँ पर पड़ी हुई हैं, कहाँ रॉकेट्स हैं, ये सारी चीज़ें, ठीक है ना। तो एक तरह से उन सभी चीज़ों को लोकेट करने के अंदर, ठीक है ना, हेल्प करता है। तो दरअसल में और कुछ नहीं है, डब्ल्यू एल आर है। डब्ल्यू एल आर होता है वेपन लोकेटिंग रडार, ठीक है ना। तो वेपन्स को लोकेट करने के अंदर ये हमें हेल्प करता है, हमें पता लगता रहता है कि कहाँ पर कितनी आर्टिलरी है, कितने रॉकेट लॉन्चर्स हैं, कहाँ कहाँ पे हैं, उनको डिटेक्ट करना, उनको ट्रैक करना, ये सारे काम इस रडार के माध्यम से करे जाते हैं। तो ध्यान रखना, स्वाति माउंटेन्स आपको पूछे कोई पहाड़ियों की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, यहाँ पे बात हो रही है आपके रडार की। इस रडार को बनाया किसने है, बीईएल ने, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा। इसके दो वर्जन होते हैं, एक स्वाति प्लेन्स और दूसरा स्वाति माउंटेन्स। समझ आई बात? ये वाला स्वाति प्लेन्स वाला क्या होगा, ये आपके प्लेन एरियाज में काम करेगा, ठीक है ना। और जो माउंटेन वाला है वो माउंटेन एरियाज में, देखो आप दोनों की रिक्वायरमेंट समझो, आप समझने की कोशिश करो। जो माउंटेन वाले एरियाज होते हैं वहां पर ना क्या होता है कि आपके पहाड़ होते हैं, वहां पर जो आपका सिस्टम होता है उसको लेके जाना बहुत मुश्किल होता है। तो उसका जो माउंटेन्स वाला एरिया होगा वहां पे हमें अलग तरह का एक रडार चाहिए होगा, ठीक है ना, कोई छोटा चाहिए होगा ताकि उसको मूव आराम से कर पाए। प्लेन एरिया के अंदर चलो ठीक है, छोटा नहीं भी हुआ या फिर उसको मूव करना थोड़ा मुश्किल भी होता है तो भी काम चल जाएगा, पर पहाड़ियों के अंदर तो हमें ये चीज़ देखनी पड़ेगी ना। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे इसके अंदर देखी गई हैं स्वाति माउंटेन वर्जन के अंदर। और वेपन लोकेटिंग रडार भी मैंने आपको समझा ही दिया।
अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is launch of Y three zero two four Vindhyagiri. देखो समझते हैं इस चीज़ को। देखो आप लोगों ने ना शिप्स के बारे में आप जानते होंगे, ठीक है ना। एक तो होती है आपकी बहुत भारी शिप्स जो हैवी वॉरशिप्स होती हैं, एक होती है हमें फ्रिगेट्स देखने को मिलती हैं। अब सर फ्रिगेट क्या होती है, जैसे आप यहाँ पे पिक्चर में देख भी पा रहे हो ना, तो फ्रिगेट दरअसल में आपकी एक छोटी शिप होती है, एक स्मॉल शिप होती है, पर ये काफ़ी अपने आप में फास्ट होती है। अब क्योंकि छोटी शिप होती है तो ये ना इसको मैनूवर करना, ठीक है ना, इसको इस तरह से अच्छे से मूवमेंट करना काफ़ी आसान रहता है। हैवी शिप्स के लिए वो सारी चीज़ें यहाँ पे पॉसिबल नहीं होती। जनरली जो फ्रिगेट को हम यूज़ करते हैं ना, वो इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हम जो बाकियों को ना एस्कॉर्ट कर पाएँ। एस्कॉर्ट का मतलब कि मान लो कि लेट्स से आपका कोई एयरक्राफ्ट कैरियर आ रहा है, जा रहा है, मतलब उस एयरक्राफ्ट कैरियर को प्रोटेक्शन देने के लिए इसको यूज़ किया जा सकता है। तो इस तरह से जनरली फ्रिगेट को हम यूज़ करते हैं, ठीक है ना। तो ये होती है फ्रिगेट्स। तो फ्रिगेट्स तो सर समझ आ गया कि एक छोटी शिप होती है जो कि दूसरी शिप्स के साथ जनरली ट्रैवल करती है ताकि उसको प्रोटेक्ट किया जा पाए या उसको एस्कॉर्ट किया जा पाए। अभी क्या हुआ है, देखो हमारा ना पिछले कई सालों के अंदर ना एक प्रोजेक्ट चलता था, प्रोजेक्ट 17, इसको हम शिवालिक क्लास भी बोलते थे, ठीक है ना। फिर हमने इसका एक अपग्रेडेड, अपग्रेडेड वर्जन लेकर आए जिसका नाम था प्रोजेक्ट 17A। अब इसके अंदर क्या हुआ, इसके अंदर ना हमने इन फ्रिगेट्स के अंदर हमने कोशिश करी कि हम ना स्टेल्थ फ्रिगेट्स वाली, स्टेल्थ फीचर वाली जो फ्रिगेट्स हैं उनको बनाएं। स्टेल्थ का मतलब क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल ये सामने वाला आपको डिटेक्ट नहीं कर पा रहा, ठीक है ना, आपकी डिटेक्शन बड़ी मुश्किल है रडार वगैरह से, तो उसके थ्रू हमने ना एडवांस्ड हमने ये वाली फ्रिगेट्स बनाई अंडर प्रोजेक्ट 17A। अब हो क्या रहा है, इसके अंदर अलग अलग फ्रिगेट्स हमें देखने को मिलती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अभी जो मैं बात करूँ ना विंध्यागिरी की, ये आपकी सिक्स शिप है इस पर्टिकुलर कैटेगरी की। इससे पहले भी 5 और आ चुकी हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने, आपने नाम सुने होंगे, जैसे आपने नीलगिरी का नाम सुना होगा, तो नीलगिरी सबसे पहली थी, उदयगिरी दूसरी थी, ठीक है। उसके बाद आपका तारागिरी, दुनागिरी, हिमगिरी, ये 5 फ्रिगेट्स ऑलरेडी आ चुकी हैं। छठी फ्रिगेट क्या है, विंध्यागिरी, जो कि अभी इसको लॉन्च किया गया है कहाँ पर, Garden Reach Ship Builder and Engineer Limited, actually अभी किया जाएगा, ठीक है ना, प्रेसिडेंट इसको करेंगे अभी ये 17 अगस्त को। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि ये क्या है लॉन्च ऑफ Y three zero two four, ये आप ध्यान रखोगे। यहाँ पे हम फ्रिगेट्स की यहाँ पे बात कर रहे हैं। आई होप ये चीज़ समझ गए होंगे। दरअसल ना विंध्यागिरी एक्चुअल में आपकी कर्नाटका के अंदर ना एक माउंटेन रेंज है, उसके ऊपर इसका नाम रखा गया है, राइट।
अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, दैट इज मालाबार एक्सरसाइज। अभी क्या हुआ है कि हमारी जो इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएसए, इन नेवीज के द्वारा ऑस्ट्रेलिया की ईस्ट कोस्ट के ऊपर यहाँ पे मालाबार एक्सरसाइज का ट्वेंटी सेवेंथ एडिशन यहाँ पे किया गया है।
अब इसको थोड़ा समझते हैं। देखो पहली बात तो ये देखो कि एक्चुअल में जब ये एक्सरसाइज स्टार्ट हुई थी ना, यहाँ पर सिर्फ दो कंट्रीज थी, इंडिया और यूएसए। कब स्टार्ट हुई थी? 1992 के अंदर। फिर बाद में यहाँ पर हमने जापान को इंक्लूड भी कर लिया और अभी कुछ साल पहले ही यहाँ पे हमने इसको अंदर ऑस्ट्रेलिया को भी इंक्लूड कर लिया है। तो आपकी जो चारों कंट्रीज है ना क्वाड के अंदर, इंडिया, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया, वो चारों यहाँ पर देखने को आपको मिल जाती हैं। अब ये जो एक्सरसाइज हुई ना मालाबार एक्सरसाइज, ये दो फेज के अंदर हुई। एक तो होता है आपका जो हार्बर के ऊपर, मतलब बेसिकली जो बंदरगाह के ऊपर होता है, एक फेज आपका वो था। दूसरा था आपका जो समुद्र के अंदर फेज होता है। तो दो फेज के अंदर यहाँ पे देखने को मिला। इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया? देखो हमारी इंडियन नेवी ने किया, और कौन करेगा, है ना। तो ये चीजें इस तरह से हमें देखने को मिली। और एक्चुअल में ना यहाँ पे इन सभी का विजन सेम है कि कहीं ना कहीं हमारा जो इंडो पैसिफिक है वो फ्री एंड ओपन होना चाहिए, ठीक है, इंक्लूसिव ओपन पैसिफिक होना चाहिए, पूरी दुनिया में पीस एंड सिक्योरिटी होनी चाहिए। तो कहीं ना कहीं इस तरह की जो हम एक्सरसाइज कंडक्ट करवाते हैं वो बताती हैं कि किस तरह से अगर कल को कुछ इश्यूज भी आते हैं तो हम सब मिलकर यहाँ पे काम करने की कोशिश कर सकते हैं। प्लस साथ ही साथ कैसे अपनी जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं बाकियों के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि इंडो पैसिफिक को हम free and free and open रख पाएँ। तो ये सारा यहाँ पे इसका वर्क था। आगे चलते हैं, डिस्कशन कर लेते हैं हम किसके बारे में, अस्त्र मिसाइल के बारे में। सर ये अस्त्र मिसाइल क्या है? देखो पहली बात तो अस्त्र के बारे में आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जाननी है कि ये एयर टू एयर मिसाइल है, ठीक है ना, हवा से छोड़ी और हवा में ही इसने वो किया, तो एयर टू एयर मिसाइल है। तो सर कैसे इसको लॉन्च कैसे किया जाता है? देखो जैसे हमारे पास आप जानते होंगे ना, जैसे आपके पास सुखोई है, ठीक है ना, तो उसके थ्रू आप लॉन्च कर सकते हो, या फिर हमारा जो लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट है तेजस, ठीक है ना, वहां से आप इसको लॉन्च कर सकते हो। तो इसको ना इंटीग्रेट किया जा रहा है इनके साथ, सुखोई के साथ तो हम बहुत बार कर चुके हैं और यहाँ पर हम इसको तेजस के साथ भी करने की यहाँ पे प्रयास जारी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, इंडिजीनियस, इंडिजीनियस मतलब हमने इसको खुद बनाया है, बियॉन्ड विजुअल रेंज, हमारी रेंज के हम जहाँ तक देख सकते हैं उससे भी ज़्यादा यहाँ पे ये हिट करेगा। एक्चुअल में इसकी जो रेंज है ना अप्रॉक्सीमेटली सैंतीस किलोमीटर के आसपास है, या इसको आप बीस नॉटिकल माइल्स भी आप बोल सकते हो। तो इस तरह से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए बन जाती है। इसके भी ना अलग अलग वेरिएंट्स हैं। हमने एक्चुअली टू थाउजेंड्स के अंदर इसकी डेवलपमेंट स्टार्ट कर दी थी, फिर 2017 में इसका जो एम के वन वेरिएंट था वो हमें देखने को मिला। फिर धीरे धीरे हम इसकी रेंज को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, अंडर एम के टू हो गया, एम के थ्री हो गया, इस तरह से, ठीक है ना। एम के वन की तो रेंज अब और भी ज़्यादा बढ़ चुकी है, ठीक है ना। तो एक्चुअली में बियॉन्ड विजुअल रेंज की अगर मैं बात करूँगा तो बियॉन्ड विजुअल रेंज दरअसल में सैंतीस किलोमीटर को मानते हैं, पर इसकी जो रेंज है वो सौ किलोमीटर से भी ज़्यादा है, जो एम, ठीक है ना, समझे। बियॉन्ड विजुअल रेंज का मतलब था सैंतीस किलोमीटर से ज़्यादा की बात करते हैं, पर एक्चुअल में जो अस्त्र मिसाइल की जो रेंज है वो हंड्रेड टेन किलोमीटर है, और जो M K two M K three variant है वहाँ डेढ़ सौ किलोमीटर या और उससे भी बड़ी रेंज की हम यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं। तो जो भी आपकी कैसे भी वेदर कंडीशन हो, दिन हो रात हो, उसके अंदर भी ये फंक्शन कर पाएगी। इसको फाइटर एयरक्राफ्ट के ऊपर माउंट किया जाएगा, जैसे मैंने बताया अभी सुखोई हो गया आपका, तेजस हो गया, एंड कहीं ना कहीं इसकी मैन्यूवरिंग आराम से आप कर पाओगे, इस तरह से मूवमेंट मतलब कर पाओगे। और ये सुपरसोनिक है, सुपरसोनिक मतलब ये स्पीड की साउंड से भी ज़्यादा है, ठीक है। हमने मैं एक डिस्कशन किया था ना कि स्पीड की साउंड, साउंड ऑफ स्पीड से भी ये ज़्यादा स्पीड से यहाँ पे
चलती है। इसको बनाया गया किसके द्वारा? डीआरडीओ के द्वारा। तो डेफिनेटली ये बाकी चीज़ों को करेगा, हेल्प करेगा और इम्पोर्टेड वेपन्स के ऊपर डिपेंडेंसी हमारी काफ़ी कम हो जाएगी, राइट। आगे देखो एक छोटी सी न्यूज़ और है, बस डिस्कस कर लेते हैं। ऑल्दो इसको एक दो दिन हो गए हैं, बट मुझे लगा शायद इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। एक्चुअल में क्या है ना कि एक प्रिगोजिन करके है, ठीक है ना, तो इनकी अभी रिसेंटली एक ना जेट क्रैश के अंदर डेथ हो गई है, ठीक है ना, तो प्लेन क्रैश कर गया। एक्चुअल में ये ना वैगनर ग्रुप के ये हेड थे। दरअसल में थोड़े एक दो महीने पहले की बात है, तो रशिया के जो प्रेसिडेंट हैं, जो पुतिन जी हैं, ठीक है ना, उनके अगेंस्ट इन्होंने थोड़ी एक बगावत सी छोड़ दी, छेड़ दी थी। इन्होंने बोला था कि वो अच्छे से काम नहीं कर पा रहे हैं, जो वहाँ की मिलिट्री है वो ढंग से काम नहीं कर पा रही, तो एक बगावत इन्होंने उसके अगेंस्ट वर्क करी थी। तो तब से ही कुछ इनके बीच में ना रिश्ते थोड़े कड़वाहट वाले थे। तो काफ़ी लोगों का ऐसा भी मानना है कि कुछ यहाँ पे जो क्रैश हुआ है ना, इसमें कुछ गड़बड़ घोटाला हुआ है, समझे इस बात को। तो एक्चुअल में मैं थोड़ा आपको और समझाने की अगर कोशिश करूं तो वैगनर ग्रुप क्या है। वैगनर ग्रुप ना दरअसल में एक जैसे प्राइवेट आर्मी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पर ये किसी कंट्री के लिए काम नहीं करते, जो इनको पैसे दे देता है ये उसके लिए काम करते हैं। तो रशिया के अंदर हमें देखने को मिल रहा है मर्सनरी फोर्सेस का मतलब होता है कि जो कन्फ्लिक्ट जोन के अंदर काम करे और पैसों के लिए काम करे, समझ गए इस बात को। तो जो इनको पैसे दे देगा अकॉर्डिंगली उसके लिए काम करेंगे। तो 2014 में भी जब हमें देखने को मिलता था, ठीक है, जो क्रीमिया का एनेक्सेशन हुआ था, वहां पर भी उनका एक इंपॉर्टेंट रोल था। और अभी जो यूक्रेन के अंदर जो इश्यूज चल रहे हैं वहां पर भी इन सब ने इंपॉर्टेंट रोल एक प्ले किया था। उस टाइम के ऊपर जो म्यूटनी इन्होंने कोशिश करी थी अभी 2023 के अंदर, जून 2023 के अंदर, उसको रुकवा दिया गया था क्योंकि बेलारूस के जो हैं लुकाशेंको, उन्होंने यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। बट कहीं ना कहीं पुतिन और इनके बीच में रिश्ते बहुत ज़्यादा कड़वाहट वाले बन गए थे।
एक्सरसाइज सिनर्जी के बारे में है। आपने बॉलीवुड की मूवीज में देखा होगा, कुछ गुंडे किसी वेल्दी व्यक्ति के बेटे अथवा बेटी को किडनैप कर लेते हैं, उसके बदले में वो पैसों की मांग करते हैं। इसे रैंसम की वसूली कहा जाता है। लेकिन अब लूटर्स को आपसे पैसे ऐंठने के लिए आपके परिवार के सदस्यों को किडनैप करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि डिजिटल डोमेन इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि वो आपके किसी भी डिजिटल डिवाइस को अटैक कर सकते हैं किसी मालवेयर के जरिए, और इन मालवेयर्स के जरिए वो आपके डिजिटल डिवाइस को अटैक करके उसमें से कोई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, डेटा, वीडियोस या पिक्चर्स चुरा लेते हैं जो आपके लिए सेंसिटिव हो, और उनके बदले में आपसे पैसों की मांग की जाती है। इस प्रकार के मालवेयर्स को रैंसमवेयर कहा जाता है और इस प्रकार के अटैक को साइबर अटैक कहा जाता है। जब ऐसे साइबर अटैक्स होते हैं तब रोल आ जाता है साइबर सिक्योरिटी एजेंसीज का, जिनकी जिम्मेदारी होती है कि आपको ऐसे अटैक से बचाया जाए। इंडिया में ऐसी ही एक एजेंसी है जिसका नाम है CERT In, Indian computer emergency response team. लेकिन कई बार अटैक करने वाले लोग किसी दूसरे देश में बैठे होते हैं। ऐसी स्थिति में दो देशों की एजेंसीज के बीच में कोलैबोरेशन या कोऑपरेशन बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि अगर अटैक इंडिया में हो रहा है और अटैकर किसी दूसरे देश में बैठे हैं तो बिना कोऑर्डिनेशन के इन अटैक्स को नहीं रोका जा सकेगा। इसी उद्देश्य से सर्ट इन ने अभी कोलैबोरेट किया है जो साइबर सिक्योरिटी एजेंसी है सिंगापुर की, उनके साथ, और सिनर्जी नाम की साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया तेरह देशों के लिए। ये साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज तेरह कंट्रीज के कोलैबोरेशन के साथ कंडक्ट की गई है।
एक्सरसाइज में बेस्ट प्रैक्टिसेस को ऑप्ट किया जाएगा। हम एक ऐसा नेटवर्क तैयार करें किस प्रकार के रैंसमवेयर या फिर साइबर एक्सटॉर्शन अटैक्स को रोका जा सके। इंटरनेशनल काउंटर रैंसमवेयर जो इनिशिएटिव है रेजिलियंस वर्किंग ग्रुप का, उसी का हिस्सा रहा ये एक्सरसाइज सिनर्जी, जिसे लीड किया गया नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटेरिएट के लीडरशिप में। थीम रही building network resiliency to counter ransomware attacks. जो एक्सरसाइज है यहाँ पे रियल लाइफ साइबर इंसिडेंट को डिपिक्ट किया गया, मतलब किसी एक व्यक्ति को अटैक किया गया है, साइबर अटैक करके उससे जो रैंसम है वो कलेक्ट करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये एक बहुत बड़े नेटवर्क के द्वारा किया जा रहा है जो कि ultimately global cyber security crisis में कन्वर्ट हो जाता है। इसे कैसे टैकल किया जाएगा सभी देशों के द्वारा मिलकर, इसकी ही प्रैक्टिस की गई, कोशिश की गई। सिग्निफिकेंस ये है कि इस प्रकार की मीटिंग्स के जरिए अच्छा कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन स्टैब्लिश हो जाता है, और अगर कोई ऐसी सिचुएशन बनती है तो ये सभी लोग मिलकर इस प्रकार के अटैक्स को काउंटर कर सकते हैं। CERT In computer emergency response team, ये इंडिया का एक ऑर्गेनाइजेशन है जो मेती के अंडर में आता है, ministry of electronics and information technology. इसका ऑब्जेक्टिव है इंडिया के साइबर स्पेस को बचाना। ये नोडल एजेंसी है जो सभी प्रकार के साइबर सिक्योरिटी थ्रेट्स को हैंडल करती है, जैसे कि हैकिंग या फिशिंग। फिशिंग में आपको ट्रैप करके आपसे पैसे वसूल लिए जाते हैं या फिर चुरा लिए जाते हैं। ये फर्दर कलेक्ट, एनालाइज और डेसिमिनेट करते हैं कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन जो साइबर इंसिडेंट्स की हो। CERT In incident prevention and response services देता है, ऐसे इंसिडेंट होना और अगर हो गए तो कैसे रिस्पॉन्ड करना है, और वो ऐसा सिक्योरिटी क्वालिटी मैनेजमेंट सर्विसेज भी प्रोवाइड करवाते हैं ताकि ऐसी चीजों के लिए हम वेल प्रिपेयर्ड रहें। आर्टिकल जो कि एक्सरसाइज वोस्तोक के बारे में है। हम सभी लोगों को पता है कि रशिया यूक्रेन के बीच का जो ये युद्ध है ये पिछले छह महीनों से लगातार चल रहा है और इसके खत्म होने की संभावना अभी भी नजर नहीं आ रही है। इन that case अभी हाल ही में रशिया ने कंडक्ट की एक्सरसाइज वोस्तोक। ये एक मल्टीलैटरल एक्सरसाइज रही जिसमें कई सारे देश शामिल हुए। सरप्राइजिंगली इंडिया भी इसका पार्ट रहा। इंडिया काइंड ऑफ बैलेंस की सिचुएशन में है। हम वेस्टर्न कंट्रीज और रशिया के बीच में एक बैलेंस क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। हम नहीं चाहते कि हम रशिया को सीधे सीधे कन्फ्रंट करें, पैरेलली हम वेस्टर्न अलाइज को भी नाराज नहीं करना चाहते। खैर, हम इस एक्सरसाइज का पार्ट रहे, दैट्स वाई ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, स्पेसिफिकली उस सिचुएशन में जबकि एक कॉन्फ्लिक्ट बना हुआ है वेस्टर्न कंट्रीज एंड रशिया के बीच में। इंडियन आर्मी का जो कॉन्टिंजेंट है जिसमें गोरखा राइफल्स के ट्रूप्स शामिल रहे, उन्होंने पार्टिसिपेट किया इस multilateral strategic and command exercise में। नाम है वोस्तोक 2022। मल्टीलैटरल है, इसका मतलब साफ है कि कई सारे देश इसमें शामिल होंगे। ऑब्जेक्टिव ये है कि प्रैक्टिकल और फ्रेंडली कोऑपरेशन को स्टैब्लिश किया जा सके जो भी कंट्रीज हैं उनके बीच में जो इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। किसी भी प्रकार की मिलिट्री एक्सरसाइज का एक ही फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव होता है, आपस में कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन को बेहतर किया जाए और इंटरऑपरेबिलिटी को बेटर किया जाए। इंटरऑपरेबिलिटी का मतलब ये होता है कि अगर आपको एक साथ लड़ना पड़ गया किसी भी केस में, तो आप एक दूसरे के काम करने के तरीके को समझते हो, एक दूसरे के हथियारों के चलने का जो मैकेनिज्म है उसे जानते हो, ताकि आप अच्छी तरीके से आपस में कोऑर्डिनेट कर सकें। इसीलिए अक्सर जो लोग एक्सरसाइज करते हैं वो अपने फ्रेंडली कंट्रीज के साथ करते हैं, ताकि उनके साथ हमें अगर भविष्य में किसी कॉन्फ्लिक्ट में जाना पड़ा मिलकर तो हम आसानी से अपना काम कर सकें। पार्टिसिपेट किया, इंडिया है तभी तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। रशिया ने ऑर्गेनाइज किया है तो रशिया तो रहेगा, चाइना भी इसका पार्ट है, बेलारूस बहुत अच्छा अलाई है रशिया का, वो रहेगा, मंगोलिया है, तजाकिस्तान है और भी कई सारे सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं। इसके अलावा चाइना के साथ हमारी जो एक्सरसाइज होती है that is hand in hand. Russia के साथ हम कई सारी एक्सरसाइज करते हैं, जैसे कि एक्सरसाइज इंदिरा की 2003 में शुरू की गई थी। ये दोनों कंट्रीज की जो नेवीज हैं वो आपस में एक्सरसाइज करती हैं। एक्सरसाइज सेंटर या T S E N T R बोल सकते हो आप। 2019 में ये हुआ था। ये एनुअल सीरीज बन चुकी है अब, जहां पे रशियन आर्म फोर्सेस की एक एनुअल ट्रेनिंग साइकिल होती है इंडियन आर्म फोर्सेस के साथ। तीसरा है एक्सरसाइज जापट। आप इसे झापड़ कहो, ऐसा लग रहा है ना कि झापड़ लिखा हुआ है। 2021 में भी ये लास्ट टाइम हुई थी। यहाँ पे 17 देशों ने पार्टिसिपेट किया था, इंडिया, चाइना, रशिया, पाकिस्तान, सभी लोग इसका पार्ट थे। ठीक है, हमारा next article inflatable aerodynamic decelerator के बारे में है। इंडिया ने अपना चंद्रयान मिशन भेजा था चांद पर, लेकिन उसकी हो गई थी क्रैश लैंडिंग। वो आराम से उतर नहीं पाया, जाके बिल्कुल गिर गया। अगर कोई ऐसे मैन्ड मिशन भेजा जा रहा है किसी दूसरे प्लेनेट पे, मार्स पे, मून पे या अर्थ पे ही हम स्पेस से जो एस्ट्रोनॉट्स हैं उनको लैंड करवा रहे हैं, तो क्या आप चाहेंगे कि क्रैश लैंडिंग हो जाए, वो इक्विपमेंट सीधा आके जमीन से टकराए और बिखर जाए? नहीं, हम चाहेंगे कि जो भी इक्विपमेंट किसी लैंड पर उतर रहा है वो बिल्कुल धीमे धीमे उतरे। और आपने देखा होगा इसके लिए हवा भरे पैकेट्स का इस्तेमाल किया जाता है। यही है इन्फ्लेटेबल एरोडायनेमिक डिसेलरेटर। तीन वर्ड्स है, तीनों का मतलब समझ लीजिए। इन्फ्लेटेबल का मतलब किसी ऐसी चीज से है जिसमें हवा भरा जा सके, जैसे कि गुब्बारा या फिर ट्यूब। एरोडायनेमिक्स एक ब्रांच होती है स्टडी की जहां पर जब कोई सॉलिड चीज एयर से गुजर रही है तो कैसे रिएक्शन होता है उसको स्टडी किया जाता है। डिसेलरेट, एक्सेलरेट का मतलब होता है बढ़ाना, डिसेलरेट का मतलब होता है घटाना। मतलब आप कुछ ऐसा एयर पैकेट लीजिए जो अगर हवा में से नीचे की ओर आ रहा है तो वो अपनी स्पीड को रिड्यूस कर सके या उससे अटैच जो भी आइटम है उसकी स्पीड को रिड्यूस कर सके। कुल मिला के जो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल्स होते हैं, जब वो समंदर में ऐसे उतरने लगते हैं तो आपने देखा होगा पैराशूट की तरह कुछ खुल जाएगा जो उनको धीमे से लैंड करवा देता है, उसे ही कहा जाता है इन्फ्लेटेबल एरोडायनेमिक डिसलेटर। ये कितना ज्यादा बढ़िया क्वालिटी का है ये इस बात पर यही डिपेंड करता है कि आपकी जो लैंडिंग होगी वो कितनी स्मूथ, कितनी अच्छी होगी। इट्स नॉट अबाउट कि अर्थ पे आप लैंडिंग कैसे करवा रहे हो, आप मून पे कैसे करवा रहे हो, आप मार्स पे लैंडिंग कैसे करवा रहे हो। इसके लिए भी आपको स्ट्रॉन्ग इन्फ्लेटेबल एरोडायनेमिक डिसलेटर की जरूरत पड़ती है। इसरो ने भी हाल ही में सक्सेसफुली टेस्ट किया है एक ऐसा ही इन्फ्लेटेबल एरोडायनेमिक डिसलेटर टेक्नोलॉजी, जिसे रोहिणी 300 यानी कि R H R H three hundred M K two जो रॉकेट है उससे इसको टेस्ट किया गया है Thumba equatorial rocket launching station पे। तो इन्फ्लेटेबल एरोडायनेमिक डिसलेटर, जिसे हम शॉर्ट में आईएडी कह सकते हैं, ये ऐसी टेक्निक है जिसके माध्यम से हम एटमॉस्फेयर में पेलोड को आराम से उतार सकते हैं। इसमें होता है एक इन्फ्लेटेबल एनवेलप, जैसे कि कोई ट्यूब या फिर कोई एयर पैकेट, और उसमें होता है इन्फ्लेटेंट। इन्फ्लेटेंट ये होता है कि आप उसमें क्या भर रहे हो, लाइक हवा भरा आपने या हीलियम भरा, तो जो हवा या हीलियम आपने भरा दैट इज इन्फ्लेटेंट, जिसकी मदद से वो पैकेट फूला और वो धीमे से लैंड करवाएगा। ये इसको आईएडी को बनाते हैं। आईएडी को इसरो का जो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर है, सेंटर है उसने इसको डेवलप किया है। पर्पस क्या है आईएडी का? मेन काम ये होता है कि वो कोई ऑब्जेक्ट जो जमीन पर आ रहा है, नीचे की ओर आ रहा है बेसिकली, उसकी स्पीड को धीमे कर दे और उसे आराम से लैंड करवा दे। 84 किलोमीटर एल्टीट्यूड के आसपास जो आईएडी होता है वहां पर कंप्रेस्ड नाइट्रोजन जो उसमें स्टोर की जाती है गैस के बॉटल में, वो स्प्रेड हो जाता है और जो इन्फ्लेटेंट है उसकी तरह काम करता है और जो इन्फ्लेटेबल ट्यूब है उसमें हवा भर देता है या फिर उसे ऐसा बना देता है कि वो धीमे से लैंड करवा सके। सिग्निफिकेंस यही रहेगी, जो नई टेक्नोलॉजी अभी तैयार की गई है ये कॉस्ट इफेक्टिव है, आसानी से हम इसका इस्तेमाल कर पाएंगे और इसरो इसका इस्तेमाल आने वाले फ्यूचर मिशंस में भी कर सकता है, वीनस और मार्स पे भी। चलिए बात करते हैं इसरो के बारे में। इसरो हमारी स्पेस एजेंसी है, डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के तहत काम करती है, कर्नाटका के बेंगलुरु में हेडक्वार्टर्ड है। इनका काम है नेशनल डेवलपमेंट के लिए स्पेस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना और एक्सप्लोरेशंस करना स्पेस साइंस के लिए। एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानी कि एसीएल इनकी मार्केटिंग और कमर्शियल विंग है। आपको अपना सैटेलाइट लॉन्च करवाना है तो आप एसीएल से बात करिए। श्री एस सोमनाथ जी अभी इसके चेयरमैन हैं। बेसिक जानकारी है ये आपके लिए। हमारा next article quick reaction surface to air missile system के बारे में है, क्यू आर सैम। डीआरडीओ ने भी हाल ही में इसका जो छह फ्लाइट टेस्ट है उसको कंप्लीट किया। ये short range surface to air missile है। सैम में समझ में आ जाता है ना, सरफेस टू एयर मिसाइल मतलब जमीन से हमला करेंगे और हवा में किसी भी टारगेट को डिस्ट्रॉय कर देंगे। डीआरडीओ ने इसको प्रोटेक्टिव शील्ड के तौर पे तैयार किया है। जैसे कई बार जो सोल्जर्स होते हैं, आर्मी व्हीकल्स होती हैं, वो एक जगह से दूसरी जगह पे मूव करते हैं, उनके ऊपर अटैक का खतरा अक्सर बना रहता है। हमने कई बार देखा कि जो पाकिस्तान के आतंकवादी होते हैं वो ऐसे दस्तों को टारगेट करते हैं, अटैक करते हैं। उनके साथ इस क्यू आर सैम सिस्टम को भेजा जाएगा। State of the art guidance and control algorithm पे वर्क करता है, वॉरहेड चेन्स के साथ वर्क करता है। इसकी सबसे बढ़िया खूबी ये है कि ये ऐसा वेपन सिस्टम है जो मूविंग व्हीकल से लॉन्च किया जा सकता है और इसकी सर्च एंड ट्रैक कैपेसिटी बहुत बढ़िया है, बहुत ही कम मार्जिन पे। मतलब अभी अभी आपको खतरा महसूस हुआ, लॉन्च कर दो। तो मतलब अगर हमारा आर्मी कॉन्टिंजेंट कहीं पे जा रहा है और कोई उसको अटैक करने की कोशिश करेगा और क्यू आर सैम वहां पर है तो बहुत ही फ्रैक्शन ऑफ टाइम में ये अटैक कर देंगे और जो एनिमी है उसे डिस्ट्रॉय कर देंगे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल तारागिरी के बारे में है। Mazagon dock ship builders limited ने अभी हाल ही में तारागिरी को लॉन्च कर दिया है। मैं आपको बता दूं कि प्रोजेक्ट 17A का ये तीसरा स्टेल्थ फ्रिगेट है। स्टेल्थ का मतलब ये है कि इसे आसानी से देखा नहीं जा सकता, पकड़ा नहीं जा सकता। फ्रिगेट का मतलब ये है कि एक प्रकार का युद्धपोत है जो लड़ाई लड़ने में इस्तेमाल किया जा सकता है, डिफेंस के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है।
प्रोजेक्ट 17A का ये तीसरा स्टेल्थ फ्रिगेट है, मतलब दो और रहे होंगे, कौन से हैं मैं आपको बताऊंगा। किसने बनाया? Mazagon ship builders, dock ship builders limited के द्वारा बनाया गया। ये state of the art weapons के साथ लैस है। स्टेट ऑफ द आर्ट का मतलब ये होता है कि वर्तमान में उपस्थित जो भी एडवांस टेक्नोलॉजी हमारे पास है उसका हमने इसमें इस्तेमाल किया है। इसमें हमने लगाए हैं sensors, advanced action information system, एक इंटीग्रेटेड प्लेटफॉर्म मैनेजमेंट सिस्टम भी है जो सारा काम देखता है। World class modular living space है जहां जो भी लोग इस फ्रिगेट पे काम कर रहे हैं वो आसानी से रह सकते हो। सोफिस्टिकेटेड पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है और भाई कई सारे फीचर्स हैं जो इस शिप को बहुत ज्यादा ताकतवर बना देते हैं। शिप का जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसकी जो कैपेबिलिटी है वो बहुत ही स्ट्रांग है। कुछ इस तरीके से उसे डिजाइन किया गया है कि वो किसी भी एयरक्राफ्ट या एंटी शिप क्रूज मिसाइल से इस फ्रिगेट को बचा सकता है। वर्टिकल लॉन्च और long range surface to air missile system भी इसमें इक्विप किया गया है, मतलब कि बहुत आसानी से ये खुद को डिफेंड कर पाएगा। दो 30 मिलीमीटर रैपिड फायर गन्स भी इसमें इंस्टॉल की गई हैं जो क्लोज इन डिफेंस कैपेबिलिटी देता है। अगर कोई शिप बिल्कुल नजदीक में आ गया इसके अटैक करने के लिए तो ये गन्स इस्तेमाल में ली जाएंगी, मतलब इसके आसपास आना समझदारी की बात तो बिल्कुल नहीं होगी। इंडिजिनियसली डेवलप किया गया है एक triple tube light weight torpedo launcher. Torpedo के जरिए हम अटैक कर पाएंगे दुश्मन के ऊपर अगर वो इसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करें। फर्दर इसमें होगा रॉकेट लॉन्चर जो शिप की एंटी सबमरीन कैपेबिलिटी को बहुत ज्यादा बढ़ा देता है। बात करते हैं प्रोजेक्ट 17A के बारे में। प्रोजेक्ट 17 अल्फा फ्रिगेट, जिसे P-17A के नाम से भी पुकारा जाता है, इसे 2019 में इंडियन नेवी के लिए लॉन्च किया गया। इस प्रोजेक्ट के तहत series of stealth guided missile frigates हमें बनाने हैं, जिसे बनाने का काम दो लोगों को सौंप दिया गया है, MDL यानी कि Mazagon dock ship builders limited को और GRSE garden reach ship builders and engineers को। गाइडेड मिसाइल्स गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट्स हैं जिनको कंस्ट्रक्ट इस तरीके से किया गया है कि इनके पास हो स्पेसिफिक स्टेल्थ डिजाइन। जो भी आपका डिफेंस का इक्विपमेंट है वो आसानी से रडार की कैच में ना आए, पकड़ा ना जाए, बहुत जरूरी होता है, नहीं तो वो खुद ही शिकार बन जाएगा, तो आपको बचाएगा क्या। तो रडार एब्जॉर्बेंट कोटिंग की जाती है ताकि रडार की जो रेज है वो इसको कैप्चर न कर पाए। लो ऑब्जर्वेबल होता है, ये आसानी से इसे देखा नहीं जा सकता, एंड दैट इज रीजन कि ये अनडिटेक्टेबल रहता है एनिमीज के लिए। पहला स्टेल्थ शिप जिसे प्रोजेक्ट 17A के तहत लॉन्च किया गया दैट वाज नीलगिरी, 2019 में इसे लॉन्च कर दिया गया था। उम्मीद है कि इस साल इंडियन नेवी को मिल जाएगा। उदयगिरी सेकंड शिप था जिसे 2022 में लॉन्च किया गया मई में, 2024 तक इसे कमीशन कर दिया जाएगा। लॉन्च करने के बाद देखिए कई सारे ट्रायल्स होते हैं, टेस्ट होते हैं, उसके बाद ही नेवी को दिया जाता है। तो अभी टेस्टिंग फेज में है ये, नेवी को 2024 तक मिल जाने की उम्मीद है।
हमारा जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एक्सरसाइज जिमेक्स के बारे में है। इसका छठा एडिशन अभी जापान और इंडिया के बीच में होता है। बे ऑफ बंगाल में इंडियन नेवी ने कमेंस किया, इसको होस्ट किया। ये देखिए एक एनुअल मैरीटाइम एक्सरसाइज है जो इंडिया और जापान के बीच में होती है। हर एक्सरसाइज का एक फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव होता है, दैट इज इंटरऑपरेबिलिटी, मतलब जब दोनों देश एक साथ मिलकर किसी ऑपरेशन में है तो बढ़िया से काम कर सकें। सरफेस, सब सरफेस या एयर डोमेन में दोनों कंट्रीज आपस में कोऑर्डिनेट कर सकें। जिमेक्स 22 दो फेजेस में हुआ, एक तो सी फेज और दूसरा हार्बर फेज। हार्बर फेज हुआ विशाखापट्टनम में। सिग्निफिकेंस ये रही कि जिमेक्स की ये टेंथ एनिवर्सरी है, फर्दर सेवेंटियथ एनिवर्सरी हम ऑब्जर्व कर रहे हैं इंडिया जापान डिप्लोमेटिक रिलेशंस की। इंडिया जापान के बीच में कुछ और भी एक्सरसाइज होती है, जैसे कि धर्मा गार्डियन, ये एनुअल ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, मिलिट्रीज के बीच में होती है। दूसरा है शिन्यू मैत्री, ये इंडियन एयरफोर्स और Japanese air self defence force के बीच में होती है। हम, हमारा नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो कार्ल गुस्ताफ एम फोर के बारे में है। स्वीडन की जो एक डिफेंस फर्म है, नाम है साब, उन्हें हाल फिलहाल में अनाउंस किया है कि वो अपनी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी इंडिया में स्टैब्लिश करेंगे, जहां पर मैन्युफैक्चर किया जाएगा Carl Gustaf M four shoulder fired weapon system को। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मेक इन इंडिया इनिशिएटिव जो है उसे ये बढ़ावा देगा और इंडिया में डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग को स्ट्रॉन्ग करेगा। कार्ल गुस्ताफ रिकॉइलेस राइफल कंधे पर कैरी किया जाने वाला एक राइफल है जिसका इस्तेमाल कई तरीके से किया जा सकता है। ये मैन पोर्टेबल है, मतलब एक सोल्जर इसे अपने कंधे पे कैरी कर सकता है और इसका इस्तेमाल कर सकता है। काफी हल्का होता है, ये बहुत भारी नहीं होता। इसका वेट सेवन के जी के अराउंड होता है और ये इसे बहुत ज़्यादा इफेक्टिव और खतरनाक बना देता है। इसका इस्तेमाल किसी एक पर्सनल के अगेंस्ट में भी किया जा सकता है। इसका इस्तेमाल किसी एंटी टैंक इक्विपमेंट के तौर पर हम कर सकते हैं, टैंक को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। जो कई सारे बैरक्स बनाए जाते हैं जिसके जरिए अटैक्स काउंटर किए जाते हैं, उनको भी डिस्ट्रॉय करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये मल्टी रोल वेपन सिस्टम है, काफी कारगर है। इसके पहले जो इस नेचर के वेपन्स इस्तेमाल किए जाते थे वो इन जनरल एंटी टैंक होते थे, एंटी पर्सनल उनका इस्तेमाल नहीं किया जा सकता था, लेकिन इसका इस्तेमाल एंटी पर्सनल मतलब एक व्यक्ति के अगेंस्ट में भी किया जा सकता है और ये इसकी स्पेसिफिकेशन है। तो सोल्जर्स इसे अपने कंधे पर रख के इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जो मॉडर्न बैटल फील्ड है वहां पर ऐसे जो वेपन्स हैं ये काफी कारगर साबित होते हैं। अब देखिए, अगर साब ने ये प्लान बनाया है कि वो एम फोर को मैन्युफैक्चर करेंगे इंडिया में, मैं आपको बता दूं कि मैन्युफैक्चरिंग जो है ये 2024 से स्टार्ट होगी, अभी स्टार्ट नहीं होने वाली है। मतलब इस पहले मैन्युफैक्चरिंग यूनिट स्टैब्लिश किए जाएंगे, क्लियरेंस ले जाएंगे, तब ये काम स्टार्ट होगा। लेकिन साब स्वीडन के बाहर पहली बार किसी कंट्री में कार्ल गुस्ताफ एम फोर मैन्युफैक्चर करेगा। अभी तक उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया है। लगभग 15 देशों में ये जो वेपन सिस्टम है वो इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इनकी मैन्युफैक्चरिंग केवल स्वीडन में होती है। So it's a big deal कि वो अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इंडिया में लगाने वाले हैं। 2024 से ये काम यहाँ स्टार्ट हो जाएगा। लाइट वेट है, बहुत रोबस्ट है, रिलायबल है, इफेक्टिव है और आसानी से इस्तेमाल किया जा सकता है। वाइड रेंज ऑफ साइट में हम इस्तेमाल कर सकते हैं, खराब वेदर में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। ये यूजर्स को दे देता है फ्लेक्सिबिलिटी, टैक्टिकल सिचुएशन में भी हम इसका बढ़िया से इस्तेमाल कर सकते हैं। इंडियन आर्मी इसका प्रीवियस वर्जन इस्तेमाल करती रही है, जैसे 1976 से ही जो इसके प्रीवियस वर्जन हैं वो यूज कर रहे हैं। इन जनरल हम उसे इंपोर्ट करते थे, हमारे यहाँ मैन्युफैक्चर तो ऑब्वियसली नहीं होता था, जिनमें शामिल है M K two and M K three version, जिनका इस्तेमाल हमने कारगिल के वॉर के दौरान भी किया था पाकिस्तान के अगेंस्ट में, और इसकी मदद से हमें जीत भी हासिल हुई थी। तो कार्ल गुस्ताफ एम फोर की मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में हमारे लिए काफी ज्यादा फायदेमंद साबित होगी।
प्रोजेक्ट उद्भव। अब ये क्या है, देखो इंडियन आर्मी ने ना एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया है जिसका नाम क्या है, प्रोजेक्ट उद्भव। इसमें होगा क्या, इसमें आप नोटिस करोगे जैसे फॉर एग्जांपल आप चाणक्य का आप अर्थशास्त्र के बारे में जानते होंगे, इस तरह से ना हमारी बहुत सारी ना कुछ एंशिएंट टेक्स्ट हुए हैं, बिल्कुल सही बात है, उनमें काफ़ी अच्छी अच्छी बातें करी गई हैं, उनके अंदर इंडिया की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, ठीक है ना, बेसिकली स्टेट क्राफ्ट हो गया, war craft, diplomacy, grand strategy, इन सभी चीज़ों की बात करी गई है। अब हम पता क्या चाहते हैं, जो हमारी ये जो ट्रेडिशनल नॉलेज है, जो इतनी इंपॉर्टेंट नॉलेज है, उसको कहीं ना कहीं ना मॉडर्न के साथ इंटीग्रेट करें। सोच पा रहे हो कि ये traditional state craft, war craft, इन सभी चीज़ों को हम अपनी मॉडर्न के साथ कनेक्ट करें एंड कहीं ना कहीं अपनी जो फोर्सेज हैं उनको और भी बेहतर बना पाएँ। यही है प्रोजेक्ट उद्भव। इसको स्टार्ट किसने किया था? स्टार्ट हुआ था ये 2021 के अंदर बाय इंडियन आर्मी और साथ साथ United Service Institution of India, जो कि एक डिफेंस थिंक टैंक है। यहाँ पर एक तरह की हम इंडिया की खुद की स्ट्रेटेजिक वोकेबलरी भी बनाएंगे, ठीक है ना, जो कि इंडिया की फिलोसफी के अंदर रूटेड होगी, इंडिया के कल्चर के अंदर रूटेड होगी। तो एज ओल्ड विजडम, जो इतने सारे पुराने के जो हमारे बुक्स हैं उनके अंदर जो विजडम है, कहीं ना कहीं उसको हम मॉडर्न मिलिट्री जो आजकल लर्निंग्स है उनके साथ कहीं ना कहीं इंटीग्रेट करेंगे, कुछ थॉट्स ड्राइव होंगे एंड प्रॉपरली हम अपनी चीज़ों को और भी बेहतर बना पाएंगे। कौटिल्य के अलावा भी और चीज़ों को स्टडी किया जाएगा, ठीक है ना, और भी जो डिफरेंट डिफरेंट बुक्स होती हैं, तो डेफिनेटली इससे हमारी जो डिप्लोमेसी, वॉरफेयर, इसके अंदर एक डेफिनेटली एक बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिल गया। डेफिनेटली आपको यही मेजरली ध्यान रखना है कि कौन इसको, किसका ये प्रोजेक्ट है एंड साथ ही साथ इस प्रोजेक्ट का आखिर अर्थ क्या है।
अस्त्र मिसाइल के बारे में देखो, इंडियन एयरफोर्स ने ना अस्त्र मिसाइल्स को इंडक्ट कर लेगा बाय एंड ऑफ 2023 या फिर स्टार्टिंग ऑफ 2024 कह सकते हो, पर ज़्यादातर पॉसिबिलिटी 2023 के एंड तक ही है, यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा। थोड़ा सा अस्त्र को समझने की कोशिश करते हैं। देखो पहली बात ये समझो क्या है, ये एयर टू एयर मिसाइल है, ठीक है ना। तो यानी कि फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, जैसे आपके सुखोई एयरक्राफ्ट्स हो सकते हैं या फिर आपके जो तेजस एयरक्राफ्ट होते हैं उनके साथ यहाँ पर इनको माउंट किया जाएगा इस तरह की मिसाइल्स को, एंड किसी भी एयर के अंदर आपको जो भी टारगेट है उसको यहाँ पर शूट डाउन करने के अंदर ये पर्टिकुलर मिसाइल्स आपको हेल्प करने वाली हैं। तो ध्यान रखने वाली बात यह है कि किसी भी एयरबॉर्न एसेट से ये फायर करी जाती हैं एंड सामने कोई भी आपका एयरबॉर्न टारगेट होता है उसको यहाँ पर ये हिट कर जाती हैं। तो ये बात चलो समझ आई, तो थोड़ा और इसके बारे में पढ़ते हैं। ये क्या है, this is indigenous beyond visual range air to air missile. ये एयर टू एयर मिसाइल तो चलो सर समझ आ गया, ये बाकी चीज़ें क्या हैं। इंडिजीनियस मतलब ये इंडिया के द्वारा खुद डेवलप करी गई है हमारे यहाँ, ठीक है ना। और यहाँ पर बियॉन्ड विजुअल रेंज का मतलब पता क्या होता है, जो भी आप नहीं देख पाओ, विजुअल रेंज होता है जहाँ तक आपकी नज़र जाती है, तो बियॉन्ड विजुअल रेंज उसके बियॉन्ड जाना, तो एक्चुअल में ना सैंतीस किलोमीटर माना जाता है बियॉन्ड विजुअल रेंज।
अगर कोई चीज़ सैंतीस किलोमीटर से ज़्यादा की है ना तो उसको इस पर्टिकुलर कैटेगरी में डाल दिया जाता है। अब जो हमारा अस्त्र मिसाइल है उसकी रेंज ना एक्चुअल में हंड्रेड किलोमीटर से भी ज़्यादा है। अगर आपको मैं स्पेसिफिकली बताऊं तो अप्रॉक्सीमेटली एक सौ दस किलोमीटर के आसपास इसकी रेंज है। किसकी? अस्त्र वन की। हमने ना एक्चुअली इसके अलग अलग वेरिएंट्स बना रहे हैं। जो अस्त्र वन है उसकी रेंज है एक सौ दस किलोमीटर, अस्त्र टू के लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर से भी ज़्यादा होगी, अस्त्र तीन की जो होगी उससे भी ज़्यादा इस तरह से रेंज हमें देखने को मिल जाएगी। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कैसे ये फाइटर एयरक्राफ्ट के ऊपर माउंट किया जाता है एंड कहीं ना कहीं इसकी सुपरसोनिक मतलब जो होता है ना, सुपरसोनिक मतलब जिसकी स्पीड साउंड से भी ज़्यादा होती है, उस तरह से ये वर्क करता है। किसी भी वेदर कंडीशन हो के अंदर हो गया, दिन हो गया, रात हो गया, हर टाइम ये आपको यहाँ पे काम कर सकता है। तो डेवलपमेंट चल रही है अस्त्र टू के रिगार्डिंग, एम के टू के रिगार्डिंग, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना। अगस्त के अंदर ही सक्सेसफुली हमने जो लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट है तेजस, उसको भी सक्सेसफुली टेस्ट किया था यहाँ पे, तो वो चीज़ भी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। डिज़ाइन एंड डेवलप किसके द्वारा किया गया है? D R D L, development research and sorry defence research and development laboratory, जो कि डी आर डी ओ की लेबोरेटरी है, ठीक है। तो उसके द्वारा ही यहाँ पे इसको बनाया गया है। ये डी आर डी ओ का नाम आपको डेफिनेटली यहाँ पे पता होना चाहिए। इससे क्या होगा, कहीं ना कहीं तेजस की एबिलिटीज भी बढ़ेंगी एंड हमारी जो दूसरी कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंस है for dependence on imported weapons, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी कम हो जाएगी। तो अस्त्र मिसाइल के रिगार्डिंग ना ये जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर जो दे रखी है, ये सारी आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। फिफ्थ पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट, देखो हमारा एक फोकस है कहीं ना कहीं आत्मनिर्भरता लेकर आना, ठीक है ना। जो स्वावलंबन वर्ड होता है ना, वो भी इसी चीज को डिनोट करता है, वो जिसको हम इंडिपेंडेंस बोलते हैं, जो स्वतंत्रता होती है उसको यहाँ पे बताया जाता है। तो अभी क्या हुआ है ना, यहाँ पर स्वावलंबन 2.0 एक तरह का सेमिनार हो रहा था, किसका? एन आई आई ओ का, naval innovation and indigenisation organisation, इसका सेमिनार हो रहा था। वहां पे डिस्कस किया गया किसके बारे में? फिफ्थ पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट के बारे में। क्या मतलब है इस चीज का? देखो हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने बोला कि ये जो 98 आइटम्स हमने इस लिस्ट के अंदर डाल दी है ना, पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट के अंदर, इसका मतलब ये है कि कोई भी हमारी जो इंडियन आर्म्ड फोर्सेस हो गया, आर्मी नेवी एयरफोर्स हो गया, ये जो इनको जो आइटम्स चाहिए ये सिर्फ और सिर्फ इनको डोमेस्टिक मैन्युफैक्चर से ही लेनी है, ये बाहर से नहीं मंगा सकते। गेटिंग इट? तो जो 98 आइटम्स थी अब इनको डोमेस्टिक मैन्युफैक्चर से ही मंगानी पड़ेंगी। इससे क्या प्रमोट होगा? इससे प्रमोट होगा मेक इन इंडिया। इससे आत्मनिर्भरता जो हम बात करते हैं वो सारी चीजें प्रमोट होंगी। जो हमारा डिफेंस के अंदर हम दूसरी कंट्रीज के ऊपर जो डिपेंडेंस है उसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो सारी चीजें इसके थ्रू प्रमोट हो रही हैं, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। अब आपके दिमाग में एक सवाल आएगा, सर ये एन आई आई ओ क्या है? देखो हुआ क्या है ना, हमारे डिफेंस मिनिस्टर जी के द्वारा एन आई आई ओ को लॉन्च किया गया है ताकि हम कहीं ना कहीं इंडिया का डिफेंस के अंदर सेल्फ रिलायंस लेकर आ पाएं और कोशिश करें कि इंडिजनाइजेशन हो, ठीक है, इंडिया के अंदर ही चीज़ें बने, हमारे लोकल प्रोडक्शन हो, इनोवेशन इससे बढ़ेगी एंड कहीं ना कहीं अकेडमी और इंडस्ट्री के बीच में एक प्रॉपर लिंकेज बन पाएगा। ये यहाँ पे इस वजह से एन आई आई को लॉन्च किया गया है, ठीक है। I hope ये टॉपिक आप समझ गए होंगे। ऑपरेशन अजय की, तो हमने ना हमारी सरकार के द्वारा ऑपरेशन अजय स्टार्ट किया गया है। अब देखो इसराइल और पैलेस्टीन का कॉन्फ्लिक्ट तो हमने कई बार डिस्कस कर लिया, राइट। अब ऐसे समय के ऊपर बहुत सारे जो भारतीय हैं वो हमें देखने को मिले हैं कि वहाँ पे इसराइल के अंदर जो लड़ाई चल रही है वहाँ पे फंसे हुए होंगे।
तो डेफिनेटली इन लोगों को हम यहाँ पर इंडिया लाने की कोशिश करेंगे ताकि कहीं ना कहीं ना जो कॉन्फ्लिक्ट वहाँ पे चल रहा है उससे हम इनको बचा पाएँ। अब देखो इंडिया की जो अप्रोच है ना, समय समय पे बहुत इसमें चेंजेस आते रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप नोटिस करोगे इंडिपेंडेंस के जस्ट बाद का टाइम, तो जो भी हमारे लोग वहाँ पे अलग अलग जगह पे रहते थे, ऐसा माना गया कि शायद वो हमारी जिम्मेदारी नहीं है, पर धीरे धीरे ना हमारी अप्रोच, हमारा जो इंडियन डायस्पोरा है उसके लिए बहुत बदलती रही है। एंड डेफिनेटली आज के टाइम के ऊपर ना इंडियन डायस्पोरा की अपने आप में एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस हमें देखने को मिलती है। चाहे आप वो यूएसए की बात कर लो, ठीक है, आज के समय तो बहुत सारे लोग हैं जो यूएसए हो गया, ये डिफरेंट डिफरेंट और भी डेवलप्ड कंट्रीज या डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर भी वहाँ के पॉलिटिकल स्फेयर के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, ठीक है ना। इनफैक्ट ना इनको इनफॉर्मल एम्बेसडर्स का भी नाम दिया जाता है, क्योंकि इंडिया की जो पॉलिसीज हैं उनको वहाँ तक लेके जाना, कहीं ना कहीं इंडिया और उस कंट्री के बीच में जो रिलेशनशिप है उनको बेहतर करने में इन सभी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अब ऐसे समय के ऊपर हमने स्टार्ट किया क्या है ऑपरेशन अजय। तो आप ध्यान में रखिएगा, कल को आपसे ऑपरेशन अजय पूछा जाता है तो आप बता देना कि इसराइल के लिए ये वहां से इंडियन नेशनल्स को इवैक्यूएट करने के लिए हमने ये ऑपरेशन अजय स्टार्ट किया था। अब ऐसे ना बहुत सारे ऑपरेशन हमारी कंट्री के द्वारा स्टार्ट होते हैं, मैंने उनकी एक लिस्ट दे दी है, बहुत सारे और भी होंगे, आप लोग भी कमेंट्स में बता सकते हो अगर और कोई बचा गया है। तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे ऑपरेशन अजय जो था ना वो तो अभी इसराइल के साथ है, उससे पहले ना टर्की और सीरिया में इस साल ही हमें एक अर्थक्वेक देखने को मिला था, उस टाइम पर इंडिया ने ऑपरेशन दो स्टार्ट किया था। उसके अलावा देखो रशिया यूक्रेन का जो कॉन्फ्लिक्ट था, वहां से जो भारत के जो स्टूडेंट्स थे, बहुत सारे बच्चे स्टूडेंट्स पढ़ते हैं ना, मेडिकल स्टूडेंट्स आपके यूक्रेन के अंदर, वहां के लिए हमने ऑपरेशन गंगा स्टार्ट किया था। लगभग दो साल पहले आप जानते हो अफगानिस्तान के अंदर एक बहुत ही मेजर क्राइसिस देखने को मिला था, उस टाइम के ऊपर हमने स्टार्ट किया था ऑपरेशन देवी शक्ति। सूडान के अंदर दिक्कतें आई थी, इनफैक्ट यूपीएससी ने तो इस साल प्रीलिम्स के अंदर इसके ऊपर क्वेश्चन भी पूछा था, तो वहां पर हमने स्टार्ट किया था ऑपरेशन कावेरी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट रिसेंट इनिशिएटिव्स थे। इसके अलावा ना आज की न्यूज़पेपर हिंदू के अंदर ही आपका ऑपरेशन पोलो के बारे में जिक्र किया हुआ था, तो मैंने वो भी यहाँ पे इसका ऐड कर दिया। ऑपरेशन पोलो हैदराबाद के कॉन्टेक्स्ट में था, जो वहाँ पे पुलिस एक्शन हुआ था इंडिपेंडेंस के जस्ट बाद, जब हम कहीं ना कहीं वहां पर हैदराबाद को इंडिया के साथ इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन की हम बात कर रहे थे, उस टाइम के ऊपर ये ऑपरेशन पोलो होता है, ठीक है ना। ऑलरेडी डिस्कस्ड है, अराउंड एक डेढ़ महीने पहले हमने यहाँ पे प्रीलिम बूस्टर के अंदर इसको भी डिस्कस किया था। तो ये नाम ध्यान रखिएगा, हो सकता है कल को मैच द कॉलम में आ जाए या कैसे भी आ जाए, तो आपको इन सभी के नाम पता होने चाहिए, या फिर कल को आपको इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर अपने आंसर्स कोट करने हो, वहाँ पे कुछ अच्छे एग्जाम्पल्स देने हो कि इंडिया के किस तरह से चीज़ें करता है, तो वहाँ पर इनके एग्जाम्पल्स भी आप डेफिनेटली दे सकते हो।
अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is India likely to sign deal with US for 31 MQ-9B drones by February 2024। देखो ये टॉपिक ना मैंने पहले भी डिस्कस किया था, आपको याद होगा आज से आई थिंक चार या पाँच चार महीने पहले अ, हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी गए थे यूएसए विजिट के ऊपर, तब हमने इसके बारे में जिक्र किया था एम क्यू नाइन बी ड्रोन्स के बारे में। मैं थोड़ा सा आपको ध्यान में, अ, दिलाने की कोशिश करता हूँ। दरअसल में है क्या ना, एम क्यू नाइन बी क्या है, ड्रोन्स है, ठीक है। ड्रोन्स आप समझते होंगे, अनमैन्ड एरियल व्हीकल जिनको बोला जाता है। यहाँ पर इसके दो वेरिएंट्स हैं, एक तो स्काई गार्जियन, एक होता है सी गार्जियन। देखो नाम से क्लियर है, ये स्काई की बात कर रहा है, यहाँ सी की बात। बेसिकली जो मैरीटाइम वेरिएंट है। अब ड्रोन्स की मदद से आप क्या कर सकते हो, बेसिकली निगरानी रख सकते हो। तो ये जो पर्टिकुलर ड्रोन्स है ना, ये किसी भी टाइप ऑफ वेदर के ऊपर किसी भी तरह से वर्क कर सकते हैं। इनकी आप मैक्सिमम रेंज देख सकते हो, 11,000 किलोमीटर के आसपास हमें देखने को मिल जाएगी। एल्टीट्यूड भी इनका अच्छा खासा हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो देखो जो हमारा जैसे चाइना के साथ आप जानते हो, जैसे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की अगर मैं बात करूँ तो वहां पर चाइना क्या कर रहा है, अपनी किस तरह से मिलिट्री बिल्डअप कर रहा है, क्या उनकी ट्रूप मूवमेंट है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे उनकी सर्वेलेंस वगैरह हम यहाँ पे इन ड्रोन्स के माध्यम से कर सकते हैं। तो इंडिया की जो एफिशिएंसी है इस डायरेक्शन में काफ़ी बढ़ेगी। उसी तरह से आपको ध्यान में रखना है, यहाँ पे जनरल अटॉमिक्स है, ये यहाँ पे इसको बना रही है, ठीक है, एम क्यू नाइन बी को। यहाँ पर आपको समझने वाली बात ये है कि इनकी ना इंडिया के अंदर भी फैसिलिटीज यहाँ पे बनेगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप नोटिस करो कि जो जनरल अटॉमिक्स है ये क्या करेगी, ये इंडिया के अंदर एक फैसिलिटी बनाएगी, एम आर ओ जो फैसिलिटी होती है मेंटेनेंस रिपेयर एंड ओवरहॉल की। तो इंडिया के अंदर जो डिफेंस की इंडिजनाइजेशन है उसको भी यहाँ पर इसके थ्रू एक बूस्ट मिलता हुआ हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये डील 2024 तक हो जाएगी एंड कहीं ना कहीं 2027 तक अकॉर्डिंगली हमें ये चीज़ें धीरे धीरे करके मिलती रहेंगी। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। बात करें, देखो जैसे मैंने आपको बताया ना, ये जो, अ, चाइना वाले बॉर्डर के तो ऊपर हो ही गया। उसी तरह से अगर हम बात करें मैरीटाइम की, तो यहाँ पर एक्चुअल में ना इसकी जो कॉस्ट होगी वो काफ़ी कम होगी। अब अभी आज के टाइम के ऊपर अगर आपको मान लो ये सारी चीज़ें करनी है, सर्वेलेंस वगैरह करनी है, तो उसकी जो कॉस्ट आती है ना वो ज़्यादा आती है। और अगर एक हमारे पास ये एम क्यू नाइन बी ड्रोन्स हो जाएंगे तो एक्चुअल कॉस्ट का सिर्फ 20% ही लगेगा। तो उस वजह से भी कहीं ना कहीं हमारी जो कॉस्ट भी बचेगी और कहीं ना कहीं हम अच्छे ढंग से अपनी सर्वेलेंस भी कर पाएंगे जो बॉर्डर्स वगैरह की। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए।
आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक तरफ, दैट इज ऑपरेशन चक्र 2। देखो इसके रिगार्डिंग बहुत डिटेल में नहीं जाना, बस एक बेसिक आइडिया रखो कि आखिर ये है क्या, क्योंकि क्वेश्चन अगर बनेगा ना इसके रिगार्डिंग यही बनेगा कि चक्र 2 न्यूज में था, आखिर ये है क्या। तो सीबीआई के द्वारा ना क्या किया गया है, 76 लोकेशन के अराउंड, मतलब अलग अलग 11 स्टेट्स के अंदर यहाँ पे सर्च किया गया है as part of Chakra 2 operation, जो क्या है दुनिया भर के मतलब जो साइबर एनेबल्ड फाइनेंशियल क्राइम्स है ना उनके अगेंस्ट यहाँ पे टैकल करने के लिए। यहाँ पर क्या हो रहा है ना, सीबीआई आपका यूएसए की जो, अ, एफबीआई है, फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन हो गया, इंटरपोल के साथ यहाँ पे मिलकर काम कर रही है, आपकी यूके की जो नेशनल क्राइम एजेंसी है उसके साथ मिलकर काम कर रही है, सिंगापुर की पुलिस फोर्स, ये सारी मिलकर आपस में ना का, काफी क्लोजली काम कर रही है, ताकि कहीं ना कहीं जो दुनिया भर में एक तरह का नेटवर्क फैला हुआ है जो साइबर के रिगार्डिंग, क्रिप्टो करेंसी के रिगार्डिंग अलग अलग तरह के फ्रॉड्स हमें देखने को मिलते हैं, उन सभी चीजों को यहाँ पे टैकल कर पाए, उसके रिगार्डिंग ही ऑपरेशंस के रिगार्डिंग काम कर रही है central bureau of investigation. I hope आप इसका मीनिंग समझ गए होंगे, ठीक है। क्रिप्टो फ्रॉड आप जानते होंगे, क्रिप्टो करेंसी के रिगार्डिंग जो फ्रॉड वगैरह होते हैं वो सारी चीजों को टैकल किया जा रहा है इसके अंतर्गत। सीबीआई के बारे में अगर थोड़ी सी डिस्कशन करें, देखो इंडिया की प्रीमियर इन्वेस्टिगेशन पुलिस एजेंसी है, ये तो बिल्कुल आप मानते हो, और कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आती है, बहुत सारे बच्चे ना गलत कर देते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आती है, बिल्कुल भी नहीं, ये आती है आपकी मिनिस्ट्री ऑफ पर्सोनल।
पेंशन एंड पब्लिक ग्रीवांस के अंदर। तो ये बात आपको बिल्कुल भी नहीं भूलने की कौन सी मिनिस्ट्री हमें यहाँ देखने को मिल जाएगी। उसी तरह से अगर मैं बात करूँ ना, तो थोड़ा सा अगर आप इसके बारे में और जानना चाहो तो यहाँ पर आप देख पाओगे कि, अ, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। ये भले ही अपनी पावर्स जो है ना Delhi special police establishment act के थ्रू ड्राइव करती है, पर ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, ये आपको हमेशा ही हमेशा याद रखना है। तो बिल्कुल भी सीबीआई और ईडी इनके बीच में कभी भी कंफ्यूज नहीं होना। ईडी मैं आपको समझा चुका हूँ बहुत बार कि ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आती है, सीबीआई किसके अंतर्गत होगी आपकी ministry of personnel, public grievances and आपके जो, अ, पेंशन होती है इसके अंतर्गत आएगी। ईडी एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, मतलब जो फाइनेंशियल चीजें को देखती है। ईडी का एस्टेब्लिशमेंट 1956 के अंदर हुआ था। सीबीआई के अंदर हमने देख ही लिया कि कैसे Delhi special police establishment act के अंतर्गत उसने इसने पावर ड्राइव करी है। तो ना ही सीबीआई स्टैट्यूटरी बॉडी है, ना ही कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। आई होप ये चीज भी आप समझ गए होंगे।
अगला आर्टिकल बात करता है हारिमाओ शक्ति 2023 की। तो ये एक बायलैटरल ट्रेनिंग एक्सरसाइज है, किसके किसके बीच होती है? तो इंडिया और मलेशिया के बीच में। याद रखिए इंडिया और मलेशिया की आर्मी ये एक्सरसाइज करती है। इस बार कहां पर हुआ? तो मेघालय के उमरोई कंटोनमेंट में। आमतौर पे अगर हमसे क्वेश्चन पूछा जाए तो हम मेघ-, मेघालय को लास्ट रैंक करेंगे, हमें नहीं लगता मेघालय में भी ऐसा हो सकता है। तो ये ट्रेनिंग मेघालय में हुई। ये एक मल्टी डोमेन ऑपरेशन था, इसमें अलग अलग लेवल पे हमने साथ में जॉइंट एक्सरसाइजेस की। अब देखिए जब भी दो देशों के बीच में बायलैटरल एक्सरसाइज होती है इसका मतलब उनके रिश्ते जो हैं वो वार्म है। और पिछले कुछ समय में, पिछले दो साल पहले अगर हम देखें तो इंडिया मलेशिया के संबंध बहुत प्रॉब्लम में पड़ गए थे, जब उनके प्राइम मिनिस्टर महातिर मोहम्मद ने महातिर मोहम्मद ने कई सारे कमेंट किए थे किसके बारे में? तो कश्मीर के बारे में। और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ के मिलकर वो लगातार कश्मीर को मुद्दा बना रहे थे। इंडिया ने मलेशिया के खिलाफ आवाज़ भी काफ़ी स्ट्रांगली इसको ऑब्जेक्ट किया था। और यहाँ तक कि मलेशिया से इंडिया बहुत सारा जो पाम ऑयल इंपोर्ट करता था वो इंडिया ने मलेशिया की जगह इंडोनेशिया पर फोकस करना स्टार्ट कर दिया था। याद रखिए इंडोनेशिया प्लस मलेशिया दुनिया के मेजर पाम एक्सपोर्टर्स हैं और इंडिया दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट पाम इंपोर्टर है। Second largest palm importer India है। जब इंडिया मलेशिया के बीच में विवाद हुआ था तब इंडिया ने मलेशिया की जगह इंडोनेशिया से पाम ऑयल खरीदना ज़्यादा प्रेफर कर दिया था और मलेशिया की इकोनॉमी को हिट लगने की संभावना बढ़ गई थी। जैसे ही वहाँ गवर्नमेंट बदली, संबंध थोड़े नॉर्मलाइज हुए और ये जो एक्सरसाइज होती है फिर दिखाती है कि भारत मलेशिया संबंध नॉर्मलाइज होते जा रहे हैं। मलेशिया अगेन एक हेट्रोजेनस कंट्री है, वहाँ पर इंडियन ओरिजिन के कई सारे लोग हैं, तो इसलिए इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है, आसियान की मेंबर है, तो इसीलिए मलेशिया का रेलेवेंस बहुत ज़्यादा है इस रीजन में। कुआलालंपुर नाम शहर का आपने सुना भी होगा, इंडियन मूवीज़ में भी काफ़ी फेमस है। तो यहाँ जो जॉइंट एक्सरसाइज हुई इसका नाम है हरिमाओ शक्ति। इंडिया मलेशिया के बीच में बायलैटरल ट्रेनिंग एक्सरसाइज थी।
और आर्मी ने की कहा कि उमरोई कैंटोनमेंट कहाँ है? मेघालय में है। और इसमें मलेशिया की फिफ्थ रॉयल बटालियन आई और इंडिया की राजपूत रेजिमेंट इसको रिप्रेजेंट कर रही थी। कहाँ की हम बात कर रहे हैं? मलेशिया की। पिछले बार ये कहाँ हुआ था? पुलाई में हुआ था। कहाँ? मलेशिया में। 120 पर्सनल बोथ साइड से आएंगे, इसमें आपके यूएवी, ड्रोन्स, हेलीकॉप्टर्स ये सारे आएंगे। इससे होता ये है कि दोनों आर्मी के बीच में अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है, कैपेसिटी बढ़ती है। अगर ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की बात हो वो भी यहाँ पर पॉइंट है focus, disaster relief, humanitarian assistance और चीज़ों को और ज़्यादा कैसे कोऑर्डिनेट किया जाए दोनों आर्मीज के बीच में, इस पर फोकस किया जाएगा। याद रखिए मलेशिया के साथ इंडिया ने एक एफटीए किया था, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट, क्योंकि आसियान का पार्ट ऑलरेडी है मलेशिया और इंडिया का आसियान के साथ एफटीए है, और क्योंकि आसियान का पार्ट है तो मलेशिया की लोकेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कहाँ है मलेशिया? यहाँ पर मलेशिया लोकेटेड है। और ये देखिए ये है क्या, Strait of Malacca. Strait of Malacca, Strait of Malacca बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चाइना के लिए बहुत बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव एरिया है। यानी कि अगर आपको चाइना जाना है ना, यहाँ चाइना का मैक्सिमम जो सामान है ना वो इसी रूट से आता है और यहीं से वो सामान लेके हर जगह जाते हैं। तो ये इसे चाइना का चाइना का कहते हैं मलक्का डायलमा, क्योंकि अराउंड 60 टू 70% जो चाइना का एनर्जी नीड्स हैं, जो उनकी ऑयल वो जो भेजते हैं, उनका मर्चेंडाइज जो एक्सपोर्ट करते हैं वो इसी रूट से जाता है। तो क्योंकि आपको पता है कि इंडिया के आसपास चाहे इंडोनेशिया हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे श्रीलंका हो, वो हर जगह एक स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स बना रहे हैं। ऐसे करके आपको दिखेगा इंडिया को घेरने की कोशिश है। तो उसके खिलाफ इंडिया का एक आयरन कर्टन है, इंडिया चाइना के खिलाफ भी एक वैसा क्रिएट कर रहा है। तो उसके लिए जो मलक्का एक बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन है। अगर इंडिया, क्योंकि यहाँ अंडमान निकोबार आइलैंड्स हैं, यहाँ पर इंडियन नेवी की बेस भी है, तो यहाँ इजीली इंडिया इसको चोक कर सकता है, इसको रोक सकता है अगर चाइना ज़रा बदमाशी करेगा तो। इसलिए मलक्का को लेकर हमेशा चाइना परेशान रहता है और वहाँ के आसपास की कंट्रीज इसलिए इंडिया के लिए बहुत रेलेवेंट है। इंडिया सिंगापुर और इंडोनेशिया के साथ एक स्ट्रॉन्ग डिफेंस पार्टनरशिप रखता है और पास में ही मलेशिया है, इसलिए मलेशिया के साथ भी इंडिया स्ट्रॉन्ग रिलेशंस बिल्ड करना चाहता है for the sake of defence and security. ठीक है, प्लस मलेशिया में इंडियन डायस्पोरा के बहुत से लोग रहते हैं, आसियान का पार्ट है और एक अच्छी इकोनॉमी है, तो इंडिया यहाँ पर और एक्सपोर्ट ओरिएंटेशन चाहता है, ग्रोथ की संभावना चाहता है, इसलिए मलेशिया एक बहुत रेलेवेंट फैक्टर बन जाता है आसियान में इंडिया के लिए। ऑलरेडी इंडिया आसियान में अभी वियतनाम, कंबोडिया, लाओस, म्यांमार इनमें फोकस कर रहा है, क्योंकि यहाँ से इंडिया लैंड रूट बना रहा है, ट्राइलेटरल हाईवे बनाया है इंडिया ने, India Myanmar Thailand trilateral highway, यानी इंडिया से आप थाईलैंड तक जा सकते हैं, दिल्ली से आप थाईलैंड तक, बैंकॉक तक बाय रोड जा पाएँ, इसकी तैयारियां लगभग पूरी हैं। इसीलिए आसियान में कितने मेंबर्स हैं, मेरा सवाल आपसे पहले ये होगा, 10 मेंबर्स हैं। ये सारी 10 कंट्रीज हैं जो आसियान की पार्ट है। Association for South East Asian Asian Nations, ये एक मेजर ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रुप है जो बहुत ज़्यादा ट्रेड करता है, इंडिया के साथ एफटीए है और इंडिया लगातार एंगेज करना चाहता है इस ग्रुप के साथ, तो इसलिए हर मेंबर यहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है। स्पेसिफिकली मलेशिया ऐसा मेंबर जो बहुत ज़्यादा पावरफुल भी है विद इन आसियान। ये हो गई आसियान की बात। अब आप इसमें भूल तो नहीं गए जॉइंट एक्सरसाइज का नाम क्या था, क्या नाम था जॉइंट एक्सरसाइज का, मुझे बताइए। कैसी शक्ति? हरिमाऊ शक्ति।
हरिमाऊ शक्ति किसके बीच में होता है जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज? इंडिया और मलेशिया के बीच में, ठीक है। तो हमने समझा कुछ एक बेसिक जो पॉलिटिक्स थी इनके पीछे, वो ये चीज़ें याद रखिए क्योंकि आपको एग्जाम में अक्सर पूछे जा सकते हैं, आप इसे टॉपिक को रिवाइज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन था आईटीबीपी रेजिंग डे। 24 अक्टूबर को जो इंडियन तिब्बतन बॉर्डर पुलिस है उसका रेजिंग डे मनाया गया, इसी दिन इसको स्थापित किया गया था और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी इसको बधाइयाँ दी। तो ये आईटीबीपी बनाया गया था 1962 में, क्यों? क्योंकि जब इंडिया चाइना वॉर हुई थी तो ऐसा लगा था कि इंडिया को रिक्वायरमेंट है हाई एल्टीट्यूड यानी ऊंची जगहों पर अच्छे से जो गार्ड कर पाए, उसके लिए एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी, मान लीजिए बीएसएफ है या एसएसबी है, सीमा सुरक्षा बल, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ये लोग असल में कहाँ काम करते हैं? ये जो प्लेन इलाके हैं वहाँ के बॉर्डर्स को डिप्लॉय होते हैं। तो बहुत ज़रूरी था कि इंडिया एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी बनाए जो कि हायर एल्टीट्यूड पहाड़ियों पर आकर गार्ड कर सके इंडिया के सीमाओं को। उसके लिए काराकोरम पास या लद्दाख हो गया, वो जो रीजन चाइना के पास है, अरुणाचल का भी या सियाचिन का भी, उस रीजन के आसपास अगर आपको कोई एक फोर्स चाहिए जो उसको वहाँ पर गार्ड करे तो वो काम करती है ITBP, Indo Tibetan border police force. याद रखिए इंडिया का बॉर्डर चाइना से नहीं तिब्बत से लगता है, तिब्बत पे चाइना ने कब्जा कर लिया वरना इंडिया का बॉर्डर चाइना से लगता नहीं था उस रीजन में। तो इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस का काम यही है कि 18,000 फीट से भी ऊंचाई पर जाकर जहां पर टेम्परेचर माइनस चालीस डिग्री तक पहुंच जाता है वहां पर इंडिया के बॉर्डर्स को गार्ड करते हैं और इंडिया का जो सबसे बड़ा एनिमी है चाइना, उसके साथ उससे इंडिया को सेफ रखते हैं। तो रिसेंटली क्या हुआ, जब इंडिया में नक्सलाई नक्सलिज्म बढ़ा और इंटरनल दिक्कतें भी बढ़ी थी, तब आईटीबीपी को वहाँ भी पोस्ट किया गया था। तो इंपॉर्टेंट पैरामिलिट्री फोर्स है। याद रखिए ITBP is not part of military, it's a paramilitary force, यानी पुलिस फोर्स की तरह होती है। तो आईटीबीपी पहले पूरी तरह से सीआरपीएफ के अंदर आती थी, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, लेकिन बाद में 1992 में पार्लियामेंट ने खुद से एक आईटीबीपीएफ एक्ट बना दिया और नए रूल्स बनाए गए आईटीबीपी के लिए एज अ सेपरेट फोर्सेस। इनका मोटो क्या है? इनका मोटो है शौर्य, दृढ़ता, कर्म और निष्ठा, यानी वैलो, डिटर्मिनेशन और डिवोशन टू ड्यूटी, जो ऑब्वियसली करते हैं जिन पहाड़ों की ऊंचाइयों पर ये खड़े रहते हैं। किस मंत्रालय के अंदर आती है? देखिए प्राइमरी जो डिफरेंस होता है ना मिलिट्री और नॉन मिलिट्री फोर्सेस में, हम कह रहे हैं ना पुलिस फोर्स या पैरामिलिट्री फोर्स है, इसका बिगेस्ट एग्जाम्पल होता है कौन सी मिनिस्ट्री उनको देखती है। अगर आप डिफेंस की बात करें तो मुख्य रूप से उनका जो इंटरेक्शन होता है वो डिफेंस मिनिस्ट्री के साथ होता है। जो पैरामिलिट्री फोर्स है जैसे सीएपीएफ हो गई, सीआरपीएफ हो गई, आईटीबीपी हो गई, इनकी नोडल मिनिस्ट्री होती है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। तो वो इनको डिप्लॉय कर सकते हैं अगर कहीं पर इंटरनल टेंशन हुई तो, अगर दिल्ली में कुछ हो रहा है या मुंबई में कुछ हो रहा है तो वहाँ भी डिप्लॉयमेंट हो सकती है। तो इंडिया की one of the central arm police forces है इंडिया की, कौन? आईटीबीपी। इसके अलावा कितनी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज हैं? अगर मैं आपको हिंट दूं तो ऑलमोस्ट सेवन फोर्सेज है। मुझे बता सकते हैं क्या क्या नाम है इनके? एक तो हमने अभी डिस्कस किया आईटीबीपी, एक एसएसबी, ठीक है, CRPF, central reserve police force, CISF, सीआईएसएफ क्या होता है? Central industrial reserve security force plus border security force, sixth national security guard. आप मुझे बताइए सेवन्थ कौन सी फोर्स होती है? आमतौर पे हमें ये नाम लगता है कि मिलिट्री आर्मी का पार्ट है, लेकिन वो भी सेंट्रल रिजर्व फोर्सेस के पार्ट है, यानी असम राइफल्स। ये चार ऐसी विंग्स हैं जो असल में सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस के अंतर्गत आती है, यानी इनकी नोडल मिनिस्ट्री कौन है? होम मिनिस्ट्री। याद रखिए सात फोर्सेस हैं जो पैरामिलिट्री फोर्सेस के अंदर आती हैं, ना कि एज अ आर्मी यूनिट। ठीक है, असम राइफल भी इसका पार्ट है, एनएसजी भी इसका पार्ट है। ये सब असल में बॉर्डर और ये हो गई सिक्योरिटी जो इंडस्ट्री करती है वो, तो हम समझ गए सारी चीज़ें।
नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, दैट इज इंटरपोल का रेड नोटिस। अभी जो बम्बीहा ग्रुप है ना, उसके अगेंस्ट कुछ यहाँ पे एक पर्सन के अगेंस्ट यहाँ पे रेड नोटिस को यहाँ पे इशू किया गया है। मैं आपको समझाता हूँ कि आखिर ये बात क्या हो रही है। देखो, इंटरपोल के बारे में आप जानते होंगे, बेसिकली जो आपकी इंटरनेशनल पुलिस होती है उसके द्वारा ना दुनिया भर की जो अलग अलग एंटिटीज़ हैं, जो पुलिस ऑर्गेनाइजेशन हैं, आपस में कोऑर्डिनेशन किया जाता है, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया की तरफ से जो सीबीआई है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, वो कहीं ना कहीं ना कोऑर्डिनेशन करती है, इन्फॉर्मेशन शेयर करती है यहाँ पर इंटरपोल के साथ, ताकि जो दुनिया भर के अलग अलग क्राइम्स हैं उनको यहाँ पे हम यहाँ पे टैकल कर पाएँ। हर मेंबर कंट्री, ठीक है ना, इंटरपोल का फेस होती है उस कंट्री के अंदर। तो ये पॉइंट्स आपको पता है इंटरपोल के रिगार्डिंग कि यहाँ पर पुलिस इसको हेल्प करती है मेंबर कंट्रीज के अंदर, ताकि दुनिया एक बेटर प्लेस बन पाए और आपस में इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शेयर करी जाती है। तो ये नोटिस वाली बात होती है ना, तो यहाँ पर काफ़ी सारे नोटिस देखने को मिलते हैं, जैसे रेड नोटिस। रेड नोटिस के अंदर क्या होता है कि मान लो कोई पर्सन ना वांटेड है, वो चाहिए आपको, तो आप क्या करते हो, उसके रिगार्डिंग रेड नोटिस इशू कर देते हो, तो उसकी लोकेशन हो गया या फिर कहीं अगर वो मिल जाता है तो उसका अरेस्ट उसको किया जा सकता है। येलो नोटिस के अंदर क्या होता है, कोई मिसिंग पर्सन है तो उसको लोकेट करने के अंदर हेल्प हो सकती है। ब्लू नोटिस के अंदर क्या होता है, जब आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी होती है एक पर्सन के रिगार्डिंग, तो उसके लिए आप ब्लू नोटिस को इशू करते हो। ब्लैक नोटिस के अंदर क्या होता है, कोई बॉडी है वो अनआइडेंटिफाइड है, उसको कोई उसकी पहचान नहीं कर रहा, तो उसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन अगर चाहिए तो उसके लिए black notice. Similarly green notice क्या होता है, जहां पर एक वार्निंग देनी होती है एक पर्सन की क्रिमिनल एक्टिविटीज के रिगार्डिंग। ऑरेंज नोटिस के अंदर क्या होता है, कोई इवेंट हो गया, कोई पर्सन हो गया, कोई ऑब्जेक्ट हो गया, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे हमें वार्निंग देनी होती है। और पर्पल नोटिस के अंदर क्या होता है, आपकी जो मॉडस ऑपरेंडी होती है ना, उसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो ये सारे आपको अलग अलग नोटिस यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। मैं फिर से बता दूं, इंडिया ने ज्वाइन किया था इंटरपोल कब, 1949 के अंदर। हमारी तरफ से जो सीबीआई है ना, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, वो यहाँ पर इसके साथ डील करती है। सीबीआई के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन हमने लास्ट वीक भी डिस्कस करी थी। आप जानते हैं कि ministry of personnel public grievance and pension के अंतर्गत आ जाएगी। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है और इसकी पावर्स कहाँ से आती है, Delhi special police establishment act 1946 के through. Apple joins CERT in probe. थोड़े दिन पहले मैंने आपको एक मुद्दा बताया था। क्या मुद्दा था? जहां मैंने बताया था कि बहुत सारे आपके ऑपोजिशन लीडर्स हैं, बहुत सारे आपके जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने ऐसा क्लेम किया, एक ईमेल दिखाया बेसिकली, जहां पर उनको एप्पल की तरफ से मेल आया था कि आपके फ़ोन्स के ऊपर ना स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैक्स, इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, है कि नहीं? आपको याद है ना वो वाला मुद्दा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ है ना, एप्पल ने भी इस इन्वेस्टिगेशन को ज्वाइन कर लिया। मैंने बताया भी था कि इसको इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा, पॉइंट याद है ना। तो एप्पल ने भी इस प्रोब को यहाँ पे ज्वाइन कर लिया है, वो भी यहाँ पे देखेंगे कि क्या मुद्दा रहा है। तो आपको ध्यान में रखना है कि प्रोब आखिर कर कौन रहा है। ये प्रोब किया जा रहा है आपके सर्ट इन के द्वारा। सर्ट इन क्या है? India computer emergency response team. जिन्होंने तो Internal Security पढ़ रखी है उनको बिल्कुल अच्छे से पता होगा कि सर्ट इन क्या है, पर जिन्होंने नहीं पढ़ा कोई चिंता की बात नहीं है। एक्चुअल में है क्या ना, आपकी जो India computer emergency response team है वो आपकी नोडल एजेंसी है जो कि कोई भी कंप्यूटर सिक्योरिटी इंसिडेंट हो गया, इस तरह को कैसे रिस्पॉन्ड करना है, इसके रिगार्डिंग जितना भी काम होता है वो सारा कौन करता है? सर्ट इन करता है, ठीक है। तो अभी बेसिकली एक तरह से आईफोन हैकिंग अटेम्प्ट हुआ, तो इसके रिगार्डिंग भी ना जो अलग अलग चीज़ें इसको प्रोब करना हो गया वो यहाँ पर इसके द्वारा ही देखा जा रहा है, और साथ में जो एप्पल है वो साथ में इसकी हेल्प कर रहा है। यहाँ पर नोडल मिनिस्ट्री कौन सी है, कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है जो सर्ट इन है, that it comes under ministry of electronics and information technology, जिसको हम मीटी मिनिस्ट्री भी बोलते हैं। तो ये कुछ पॉइंट आपको यहाँ पे पता होने चाहिए। क्या क्या काम है इसका? इसका काम यही है कि यार थोड़ा जो साइबर सिक्योरिटी इंसिडेंट होते हैं उसको थोड़ा एंटिसिपेट करना, अगर हो जाता है तो अलर्ट यहाँ पे जारी करना, इन्फॉर्मेशन कहीं ना कहीं अगर इसके पास कुछ मिलती है उसको लोगों तक पहुँचाना, अगर साइबर सिक्योरिटी इंसिडेंट होते हैं उसको कैसे हैंडल किया जाए, ये सारे काम इसके अंतर्गत हमें देखने को मिल जाते हैं। तो ये है कुछ पॉइंट्स आपके विद रिगार्ड्स टू आपके जो सर्ट इन होता है। आगे चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। बिल्कुल ही छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे समझना क्या लिखा है, leave benefits for women in armed forces made uniform. क्या अर्थ है इस चीज़ का? देखो जैसे फॉर एग्जांपल आपकी महिलाएं काम करती हैं आर्म्ड फोर्सेस के अंदर, तो यहाँ पर ना उनका रैंक क्या है, क्या उनकी सीनियरिटी क्या है, मतलब उस हिसाब से ना उनको यहाँ पे जो लीव बेनिफिट्स हुआ करते थे वो दिया जा, जाते थे। सर किस तरह के बेनिफिट, जैसे फॉर एग्जांपल आपके मैटरनिटी बेनिफिट हो गया, चाइल्ड केयर बेनिफिट हो गया, चाइल्ड अडॉप्शन लीव हो गया, ये सारे जो बेनिफिट्स थे ना, अब यहाँ पर बोला गया है कि इररिस्पेक्टिव ऑफ their rank, उनका रैंक कुछ भी हो, उन सबको हम यहाँ पे यूनिफॉर्म करने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक तरह से आप इसको ना वुमेन एम्पावरमेंट भी आप बात कर सकते हो, वुमेन का you know inclusive participation की बात करी गई है हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी के द्वारा, ठीक है। तो ये छोटा सा बिल्कुल पॉइंट था जहाँ पता होना चाहिए कि एक तरह से ना महिलाओं को भी हम यहाँ पे उनका कंट्रीब्यूशन को रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, किस तरह से वो अपनी पर्सनल लाइफ को साथ साथ प्रोफेशनल लाइफ को बैलेंस कर सकते हैं, तो ये स्टेप उसके अंदर काम करने वाला है। बाकी डेफिनेटली हमारी आर्म्ड फोर्सेस के अंदर महिलाओं का कॉन्ट्रीब्यूशन बढ़े उसके लिए भी काम किया गया है। प्रधानमंत्री जी का विजन ही यही है कहीं ना कहीं नारी शक्ति यानी कि वुमेन पावर, जो तीनों के तीनों आपको सर्विसेज आपको देखने को मिल जाएंगी, वहाँ पर महिलाओं का कॉन्ट्रीब्यूशन है, तो डेफिनेटली ये चीज़ काफ़ी अपने आप में अच्छी बात है।
नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is India Nepal border forces talks. Actually क्या होता है ना, जैसे अब आप नोटिस करते होंगे, जैसे हमारे ना नेपाल हो गया, हमारा भूटान हो गया, यहाँ पर हमारे ये काफ़ी फ्रेंडली नेशंस हैं। तो यहाँ पर हमारा तरफ से कौन होता है, एसएसबी, सीमा सशस्त्र बल, ठीक है, या फिर सशस्त्र सीमा बल इंडिया की तरफ से होता है। उस तरह से नेपाल की तरफ से कौन है, आर्म्ड पुलिस फोर्स। इनके बीच में ना आपस में कोऑर्डिनेशन टॉक्स होती हैं। बेसिकली ये देखा जाता है कि आपस में कैसे हम इंफॉर्मेशन एक्सचेंज के माध्यम से चीज़ें बेहतर कर पाए, ठीक है। ट्रांस बॉर्डर क्राइम्स, जो क्राइम्स कुछ लोग होते हैं ना, आप देखते हो कि क्राइम इंडिया में किया, भाग के वो नेपाल में चला गया, तो इस तरह के क्राइम्स को कहीं ना कहीं हम रोक पाएँ, ट्रांस बॉर्डर क्राइम्स को, उसके रिगार्डिंग यहाँ पर इनकी हर साल कोऑर्डिनेशन टॉक्स हमें देखने को मिल जाती हैं। देखो इंडिया और नेपाल का ना रोटी बेटी का रिश्ता है, आप इसके बारे में जानते होंगे। और हमारे पास ना एक फ्रेंडशिप ट्रीटी भी है 1950 की, तो पीस एंड फ्रेंडशिप ट्रीटी जो हमने साइन करी थी, तो उसके अंतर्गत हमें ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। हमारा ओपन बॉर्डर्स हमें देखने को मिलते हैं, आप आराम से दूसरी कंट्री के अंदर मूव कर सकते हो, आपको यहाँ पे वीज़ा फ्री क्रॉसिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। बाकी रेजिडेंस हो गया, प्रॉपर्टी हो गया, एम्प्लॉयमेंट हो गया, ये सारी चीज़ें भी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं इस पर्टिकुलर ट्रीटी के अंतर्गत।
आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। हमारे जो होम मिनिस्टर जी हैं उन्होंने बात करी है क्या कि 168 villages along the China border to get road connectivity in a year. देखो आप इस बात को इमेजिन करो कि स्पेशली चाइना की जब मैं बात करता हूँ तो चाइना ना कुछ ना कुछ करके हर किसी के ऊपर, हर किसी की ज़मीन के अंदर घुसने की कोशिश करता है। अब वो साउथ चाइना सी भी आप जानते हो और भी बहुत सारी कंट्रीज़ हैं। सिमिलरली इंडिया के अंदर भी आप देखो, चाहे हम लद्दाख वाले एरिया की बात कर लो, आप इनफैक्ट अरुणाचल प्रदेश वाले रीजन्स की बात कर लो, वहाँ पर चाइना अक्सर कुछ ना कुछ कोशिश करता है कि किसी ना किसी तरह से हमारी ज़मीन के अंदर घुसने की कोशिश करे। और इसी वजह से हमारी सरकार के द्वारा ना वीवीपी प्रोग्राम चलता है, that is vibrant village programme. तो ये जो पर्टिकुलर प्रोग्राम है ये 2022 के बजट के अंदर इसको पहली बार अनाउंस किया गया था। फोकस ये है कि देखो जो हमारे बिल्कुल बॉर्डर के ऊपर जैसे गांव है मान लो बने हुए, अब ये जो बॉर्डर के ऊपर गांव है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। कल को मान लो चाइना अगर अंदर हमारी ज़मीन के अंदर घुसने की कोशिश कर रहा है ना, तो जो गाँव के लोग होंगे ये कहीं ना कहीं हमारी वहाँ पे जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनको मदद कर पाएंगे बताने के अंदर कि यार देखो चाइना यहाँ से अंदर घुसने की कोशिश कर रहा है, राइट। तो ऐसा नहीं ना होना चाहिए कि यार यहाँ के लोग बोलें कि यार यहाँ तो बॉर्डर के ऊपर तो ऐसा चलता है, हम किसी दिल्ली चलते हैं या किसी और जगह पे चलते हैं, तो ऐसा नहीं ना होना चाहिए। तो यहाँ पर हम कोशिश कर रहे हैं इन विलेजेस को प्रॉपरली डेवलप करने की, ताकि वहाँ के जो लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो इम्प्रूव हो पाए एंड कहीं ना कहीं हमारे जो विलेजेस हैं, जो हमारे एरियाज़ हैं, हमारे जो बॉर्डर्स हैं, उनकी सिक्योरिटी भी हम बढ़ा पाएँ। तो इससे क्या होगा, माइग्रेशन भी रुकेगी और साथ साथ आपकी जो सिक्योरिटी है वो भी बूस्ट होगी। तो सरकार की तरफ से लगभग 3000 से थोड़ा सा कम है, 2967 विलेजेस को यहाँ पे अडॉप्ट मतलब आइडेंटिफाई किया गया है जहाँ पे इनको डेवलप किया जाएगा। यहाँ पर आप देख पाओगे आपके पास ऑल वेदर रोड्स यहाँ पे मिलेंगी, प्रॉपर पाइप्ड वाटर मिलेगा, चौबीस इंटू सेवन आपकी इलेक्ट्रिसिटी हो गया, अच्छा mobile connectivity, internet connectivity, health care की सुविधाएं, ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। तो होगा क्या, पहले फेज़ के अंदर यहाँ पर
662 विलेजेस को डेवलप किया जाएगा, जहाँ पे 455 कहाँ पे होंगे, अरुणाचल प्रदेश के अंदर। देखो जब एक बार मैंने पहले आज से 3-4 महीने पहले आपसे डिस्कशन की थी इसके ऊपर, तब मैंने इसको डिस्कस किया था कि जो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम है ना, उसको गति शक्ति के साथ यहाँ पे मर्ज कर दिया गया है। तो आप लोग सोचोगे सर ऐसा क्यों किया गया? देखो जब हम बात करते हैं ना गति शक्ति की, तो गति शक्ति के अंतर्गत होता क्या है, आपकी डिफरेंट डिफरेंट मिनिस्ट्रीज है ना, वो आपस में कोऑर्डिनेट करती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, मैंने आपको एग्जांपल भी दिया था, जैसे मान लो एक कोई सड़क बन रही है, ठीक है, अब रोड वालों ने, जो ministry of road transport and highways है, मान लो उन्होंने ये सड़क बना दी, फिर मान लो किसी और दूसरी मिनिस्ट्री को याद आता है कि अरे यार इसके नीचे तो कुछ पाइप डालनी थी, अब वो क्या करेंगे, रोड को वापस से तोड़ेंगे, फिर क्या होगा, फिर वापस से उस सड़क को बनाना पड़ेगा। ऐसे ही हो सकता है किसी और तीसरी मिनिस्ट्री को कुछ और काम यहाँ पे करवाना हो। तो यहाँ पर ना अगर आपस में मिलकर इन्होंने कोऑर्डिनेशन किया होता तो ये सब फालतू के वेस्टेज ऑफ जो रिसोर्सेज हो रही है, इन वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज को हम कहीं ना कहीं कम कर पाते और प्रॉपर कोऑर्डिनेटेड मैनर के अंदर हमारे यहाँ पे डेवलपमेंट हो पाता। अब इसी वजह से गति शक्ति काम करता है। अब यहाँ पर वीवीपी को भी इसीलिए यहाँ पे इसके साथ मर्ज कर दिया गया है ताकि हम ना साइलोस को कहीं ना कहीं तोड़ पाए। साइलोस क्या होता है, मैं अलग काम कर रहा हूँ, मैं अलग काम कर रहा हूँ, ये तीसरा बंदा अलग काम कर रहा है, चौथा बंदा अलग काम कर रहा है। अब आप सोचो अगर एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हर बंदा बस अपना अपना काम देख रहा है और आपस में कोई कोऑर्डिनेशन ही नहीं है, तो क्या वो ऑर्गेनाइजेशन काम कर पाएगी? नहीं काम कर पाएगी। उसी तरह से हमारी सरकार है, सरकार भी इस तरह से अगर हर मिनिस्ट्री अलग अलग काम करती रहे तो ऐसा नहीं है कि बहुत बढ़िया काम होगा, नहीं, मिनिस्ट्रीज को भी आपस में कोऑर्डिनेशन करना पड़ेगा। तो इसी वजह से गति शक्ति प्रोग्राम हमें देखने को मिलता है एंड वीवीपी को भी इसी वजह से यहाँ पे मर्ज किया गया है आपके गति शक्ति के साथ। प्रोजेक्ट बीकॉन, अब देखो कई बार ना यूपीएससी से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता कि प्रोजेक्ट बीकॉन न्यूज़ में था, ये किस चीज़ का लिंक्ड है। यहाँ पर आप इसकी ना इमेज देखकर समझ ही गए होंगे कहीं ना कहीं ना यहाँ पर सड़कों के साथ इसका लिंकेज है, बिल्कुल ठीक बात है। तो जो एक्चुअली आपका जो बीआरओ है ना, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, उसका ये पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है। ये क्या काम कर रहा है अभी, ये काम क्या कर रहा है कि जो अमरनाथ गुफा है ना, वहां तक रोड कनेक्टिविटी हमें यहाँ पे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है कश्मीर की लिडर वैली के ऊपर, राइट। आप जानते होंगे अमरनाथ गुफा के बारे में तो कि तेरह हज़ार फीट की एल्टीट्यूड भी आपको देखने को मिल जाएगी, तो चाहे पहलगाम के माध्यम से या सोनमर्ग के माध्यम से आप वहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो नाइनटीन सिक्सटीज़ के अंदर इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था बीआरओ के द्वारा, ताकि कश्मीर के कुछ मुख्य रीजन्स के अंदर ना आप रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छे से डेवलप कर पाओ। This is project beacon. तो दो तीन बातें इंपॉर्टेंट है कि प्रोजेक्ट बीकॉन आखिर है क्या, कौन इसको रन कर रहा है और कहाँ पर रन कर रहा है। अगर ये बातें आपको क्लियर है तो काफ़ी हद तक आपका क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। थोड़ा सा हम यहाँ पे ना बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी जान लेते हैं। अपने आप में देखो बहुत ही जिसको ना सहाया, मतलब काफ़ी इसको प्रेस किया जाता है बीआरओ को। तो बीआरओ को फॉर्मेशन हुआ था 1960 के अंदर, ताकि आपका जो
बॉर्डर एरियाज हैं आपके, जो प्रॉपर वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए आपके, नॉर्थ हो गया, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हो गया, वहाँ पर प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए बीआरओ का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। अब ध्यान में रखने वाली बात यह है, ये आता है आपका मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। काफ़ी बच्चे ना यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। देखो मैं ध्यान से समझाता हूँ। एक है आपका BRO, border road organisation, that is under ministry of defence. एक है आपका बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट जो प्रोग्राम होता है वो आपका मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आता है। इसमें आपने बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन कौन है? Ministry of defence. Border area development जो प्रोग्राम वगैरह है वो आपका होम अफेयर्स के अंदर आता है। आई होप ये पॉइंट्स आपको पता लग गए होंगे। बीआरओ का मोटो क्या है आपका? श्रमणे सर्वम सध्यम। श्रवण, श्रमण क्या होता है? बेसिकली आपके हार्ड वर्क की बात हो रही है कि सब कुछ अचीवेबल है हार्ड वर्क के थ्रू। तो बेसिकली इतने मुश्किल एरियाज के अंदर, मुश्किल रीजन्स के अंदर आपकी सड़कें बन रही हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं यहाँ पे उनके हार्ड वर्क को दर्शाता है। तो keep working hard, good bye and good luck.